नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rice smart के इस YouTube platform rice smart Hindi पे। मैं हूं अखिलेश अवस्थी, आपका टीचर इकोनॉमिक्स। दोस्तों लास्ट संडे भी आपने देखा था Top 100 क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर के आया था इकोनॉमिक्स के, जो आपके आने वाले एग्जामिनेशन ssc chsl के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों इस संडे भी आपके लिए मैं 100 क्वेश्चंस लेकर के आया हूं इकोनॉमिक्स के। दोस्तों ये सभी के सभी क्वेश्चंस देख करके जाइएगा। आपके एग्जाम में इकोनॉमिक्स का अगर कोई भी प्रश्न आता है तो मैं ये उम्मीद रखता हूं कि आप उसको बड़े अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि मैं यहां पर सिर्फ 100 क्वेश्चंस ही नहीं, इनके साथ साथ कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट भी आपको बताते हुए चल रहा हूं, जिससे आपको एग्जामिनेशन में बहुत ही फायदा मिलने वाला है। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज है इकोनॉमिक्स की, 100 क्वेश्चंस इसके पहले हैं, वीडियो सेक्शन में जाकर के देख लीजिएगा या उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और उसके बाद आज भी ये 100 क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूं। तो चलिए आगाज करते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारे सवाल और आपके जवाब। आप अपने जवाब देते जाइएगा और मैं सवाल पूछते जाऊंगा और फिर डिस्कशन करते हुए आगे बढ़ते जाएंगे। इसी तरीके से सिलसिला चलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। और ये रहा पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। जल्दी से बताइए, the income of Indians working abroad are a part of, विदेश में काम करने वाले भारतीयों की आय का हिस्सा है, यानी कि जो भारतीय विदेश में काम करते हैं। दोस्तों देखिए, हम दो तरीके की बातें करते हैं, एक हम जीडीपी की बात करते हैं, एक हम जीएनपी की बात करते हैं। तो जीडीपी में क्या होता है, भारत के अंतर्गत, यानी कि इंडिया की जो बाउंड्रीज हैं, जो सीमाएं हैं, उन सीमाओं के अंतर्गत चाहे भारतीय उत्पादन कर रहे हो या कोई विदेशी उत्पादन कर रहे हो, चाहे भारतीयों की आय हो चाहे विदेशियों की आय हो, दोनों की आय को जब जोड़ लेते हैं तो निकल करके आता है जीडीपी। लेकिन जीएनपी में हम सिर्फ और सिर्फ किसकी बात करते हैं, सिर्फ इंडियंस की बात करते हैं, सिर्फ इंडियंस की, चाहे वो भारत में काम कर रहे हो या भारत के बाहर कार्य कर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ भारतीयों की ही जहां पर बात करी जाती है। तो दोस्तों हम यहां पर क्या बात हो रही, income of Indians working abroad, जो विदेश में भारतीय कार्य कर रहे हैं, तो ये किसका हिस्सा होता है दोस्तों, ये नेशनल इनकम का। और उसमें भी यहां पर बात करें तो net domestic product of India, NDP of India, net domestic product of India का हिस्सा होता है, ध्यान रखिएगा। यानी कि जब अपने देश की राष्ट्रीय आय निकाली जाएगी तो जो भारतीय विदेश में आय अर्न कर रहे हैं उनको भी यहां का हिस्सा माना जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला बताइएगा, cross demand expresses the functional relationship between, cross demand के बीच कार्यात्मक संबंध को व्यक्त करती है। दोस्तों होती क्या है क्रॉस डिमांड, मैं आपको बता दूं, क्रॉस डिमांड का मतलब यह है इस तरीके से, एक के बदले में दूसरे की मांग बढ़ जाए। जैसे ऐसे समझिएगा, ठीक है, जो सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट्स होते हैं, सब्स्टिट्यूट जो एक दूसरे के स्थान पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जैसे बात यहां पर मैं पेप्सी की कर रहा हूं, पेप्सी का अगर प्राइस बढ़ जाएगा तो मांग किसकी बढ़ जाएगी, मांग किसकी बढ़ जाएगी, कोक की मांग बढ़ जाएगी। कोक की क्या बढ़ गई, डिमांड बढ़ गई, याद रखिएगा। तो इस तरीके से ये क्रॉस डिमांड कहलाती है, यानी कि एक की वजह से दूसरे पर फर्क पड़ जाए या दूसरे वस्तु की मांग पे फर्क पड़ जाए। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो है demand and prices of related commodities. इसका जो सही ऑप्शन है वो बी है।
यानी कि संबंधित वस्तुओं की मांग और कीमतें, ठीक है, इसी को क्या बताता है, इनकी फंक्शनल रिलेशनशिप को क्रॉस डिमांड दर्शाता है। एक के साथ कुछ भी बदलाव होगा तो दूसरे के साथ ऑटोमेटिक बदलाव होगा। यहां पर याद रखिएगा, ठीक है, according to the law of demand क्या कहता है कि मांग कब बढ़ेगी, जब वस्तु का मूल्य कम होगा। तो यहां पर वस्तु का मूल्य ना कम हुआ ना ज्यादा हुआ, जो था वैसा ही है, बशर्ते उसके सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट का प्राइस जो है वो अप कर गया है, दैट्स वाई इसकी डिमांड बढ़ गई है, तो एक क्रॉस डिमांड कहलाती है। क्लियर है? आगे बढ़ते दोस्तों, अगला प्रश्न, Production of commodity mostly through the natural process is an activity of, अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया के माध्यम से किसी वस्तु का उत्पादन की गतिविधि है। ठीक है, जो प्राकृतिक प्रक्रियाएं हैं वो किस क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। प्राकृतिक प्रक्रियाएं किस क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं? तो दोस्तों जब प्रकृति की बात होती है, नेचर की बात होती है, वो इनपुट प्रोवाइडर सेक्टर है। जैसे हम कृषि की बात कर ले, अब गेहूं का उत्पादन प्राकृतिक प्रक्रिया के कारण होगा ना, खेतों में आप बीज बोएंगे तो वो प्राकृतिक प्रक्रिया है ना कि पौधा उगेगा। तो दोस्तों ये सभी के सभी प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखिएगा, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत काउंट किया जाता है इनको। किस क्षेत्र के अंतर्गत? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत। और प्राथमिक क्षेत्र का इस समय जो भारत की जीडीपी है, अगर हम उसमें कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो तीसरे नंबर पर आता है। सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है? तो दोस्तों ये सर्विस सेक्टर का है, सर्विस सेक्टर का। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं, इसके बाद आता है सेकेंडरी सेक्टर का, सेकेंडरी यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का। और इसके बाद किसकी बात आती है? प्राइमरी सेक्टर की बात आती है। तो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन सर्विस, फिर सेकेंडरी या मैन्युफैक्चरिंग, फिर बात किसकी आती है? प्राइमरी की। और सबसे ज्यादा लोग काम किस क्षेत्र में कर रहे हैं? तो वो प्राइमरी सेक्टर में लगे हुए हैं। भारत के अधिकांश लोग कृषि कार्यों में लगे हुए हैं क्योंकि अधिकांश जनसंख्या रूरल यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, the law of demand is based on, ठीक है, मांग का नियम पर आधारित है। मांग का नियम तो आप सभी लोग जानते हैं, अभी आपको बताया मैंने, ठीक है, लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं या कुछ कंफ्यूजन है तो क्लियर कर लीजिएगा। मांग का नियम डिपेंड करता है प्राइस और डिमांड पर। ये मैं मानता है अगर किसी वस्तु का मूल्य बढ़ता है तो उसकी मांग में कमी आती है और एंड वाइस वर्सा, यानी कि मूल्य घटेगा तो मांग बढ़ेगी। ये रिलेशनशिप बताता है मांग का नियम। लेकिन याद रखिएगा अन्य सभी वस्तुएं या स्थितियों के समान रहने पर ऐसा होता है, क्योंकि बहुत सी जगहों पर मांग का नियम लागू नहीं भी होता है। प्रश्न पूछ रहा है ये किस पर बेस्ड है, तो ऑब्वियसली ये बेस्ड है कंज्यूमर प्रेफरेंसेस पर। कंज्यूमर प्रेफरेंसेस यानी कि उपभोक्ताओं की प्राथमिकताएं। अगर उपभोक्ता की प्राथमिकता वो वस्तु है, यानी कि वो वस्तु चाहिए ही चाहिए, तो मांग के नियम से उसको कोई लेना देना नहीं है। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल आपको दे सकता हूं साल्ट का, नमक का।
नमक कैसा डाला जाता है? स्वादानुसार, ना कि पैसा अनुसार। नमक मुद्रा अनुसार नहीं डाला जाता है, नमक स्वादानुसार डाला जाता है। अगर नमक सस्ता हो जाएगा तो दो चम्मच नहीं डाल दोगे, नमक महंगा हो जाएगा तो आधा चम्मच नहीं डालोगे। स्वादानुसार खाओगे ना तो उसके प्राइस से कोई रिलेशन है। मेडिसिन की बात कर लीजिए तो वो प्रेफरेंसेस है ना, तो कंज्यूमर की प्रेफरेंसेस के आधार पर मांग का नियम चलता है, ठीक है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, which of the following is not the method of computing GNP. निम्नलिखित में से कौन सी जीएनपी की गणना करने की विधि नहीं मानी जाती है? यह प्रश्न बहुत बार रिपीट किया जा चुका है, चाहे जीएनपी पूछ लेता है, चाहे नेशनल इनकम पूछ लेता है, चाहे जीडीपी पूछ लेता है। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय आय की गणना करने की तीन ही विधियां होती हैं, तीनों विधियां यहां पर लिखी होती हैं। वैल्यू एडेड अप्रोच भी होती है, एक्सपेंडिचर अप्रोच भी होती है, इनकम अप्रोच भी होती है। नहीं है तो कौन सी सेविंग अप्रोच नाम की कोई अप्रोच नहीं होती है। और वैल्यू एडेड अप्रोच को हम प्रोडक्ट मेथड के नाम से जानते हैं, प्रोडक्ट मेथड या इंडस्ट्रियल ओरिजिन मेथड के नाम से भी जानते हैं। और ये मेथड डेवलप करने वाला कौन था? इस मेथड को सीएसओ ने ही डेवलप किया था। सीएसओ ने ही ये तीनों मेथड्स डेवलप किए थे। Central statistical organisation at that time उसका नाम था, वर्तमान में इसका नाम है एनएसओ यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न, the equilibrium of a firm under perfect competition will be determined when, यानी कि पूर्ण प्रतिस्पर्धा के तहत एक फर्म का संतुलन कब निर्धारित किया जाएगा? पूर्ण प्रतिस्पर्धा, परफेक्ट कंपटीशन, जब हम फॉर्म्स ऑफ मार्केट की बात करते हैं तो उसी का एक प्रकार होता है पूर्ण प्रतिस्पर्धा। पूर्ण प्रतिस्पर्धा वह स्थिति होती है जिस स्थिति में बाजार में बहुत सारे क्रेता होते हैं, बहुत सारे विक्रेता होते हैं, लेकिन समान वस्तुओं को बेच रहे होते हैं। कौन सी वस्तुएं? होमोजीनियस प्रोडक्ट, यानी कि समान वस्तुएं। जैसे कि आप सब्जी बाजार में चले जाओ, सब लाइन से सेम बेच रहे होते हैं, ठीक है। सराफा बाजार में चले जाओ, सबके पास सेम प्रोडक्ट्स मिलेंगे। समझ गए मेरी बात या नहीं? तो अगेन ऐसी जगहों पर firm under perfect competition will be determined. Equilibrium का मतलब होता है एक संतुलन बिंदु। तो यह संतुलन बिंदु निर्धारित किया जाता है जब मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के बराबर होता है। संतुलन बिंदु हमेशा किसे कहते हैं? एक प्राइस पर जहां पर डिमांड और सप्लाई क्या होती है, बराबर होती है। तो यहां पर सही ऑप्शन है marginal revenue equals to marginal cost, यानी कि जब सीमांत राजस्व सीमांत लागत के बराबर होता है तो यह पॉइंट दोस्तों इक्विलिब्रियम पॉइंट माना जाता है। अगला देखते हैं दोस्तों, expenditure on advertisement and public relations by an enterprise is a part of its. किसी उद्यम द्वारा विज्ञापन और जनसंपर्क पर व्यय उसके एक हिस्सा है। अगेन एडवर्टाइजमेंट, जितनी भी संस्थाएं हैं अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए उसकी मार्केटिंग करती हैं ना, ये मार्केटिंग का खर्चा है जिसको हम पब्लिक रिलेशंस पर खर्चा बोलते हैं या फिर एडवर्टाइजमेंट यानी कि विज्ञापनों पर खर्चा बोलते हैं। टीवी पर आप जितने प्रोडक्ट्स के ऐड देखते हो ना, वो सभी विज्ञापन का ही तो हिस्सा है। तो ये जो कॉस्ट है, इसकी जो लागत आती है, ये लागत किसका हिस्सा है? या ये कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल है, ये फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, या इंटरमीडिएट कंजम्पशन है दोस्तों, ठीक है, या फिर फिक्स कैपिटल है। तो ये दोस्तों इंटरमीडिएट कंजम्पशन माना जाता है, ध्यान रखिएगा, इसको इंटरमीडिएट कंजम्पशन के रूप में देखा जाता है, मध्यवर्ती उपभोग के रूप में देखा जाता है, क्योंकि प्रोडक्ट तो फाइनल कब होगा, प्रोडक्ट तो फाइनल बन चुका है, ठीक है, सारी कॉस्टिंग किसमें इन्वॉल्व हो जाएगी, जो फाइनल प्रोडक्ट है, यहां पर ध्यान रखिएगा। एड वगैरह में भी जो कंपनियां पैसा खर्च कर रही हैं वो सभी प्रोडक्ट को बेच करके कमाती हैं, प्रोडक्ट की वैल्यू में हर चीज का पैसा होता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला देखिएगा दोस्तों, the elasticity of demand with respect to price is, कीमत के संबंध में मांग की लोच है। मांग की लोच क्या दर्शाती है, तो मांग के नियम को एक्सटेंड करिए। अभी मांग का नियम क्या बताया था मैंने आपको, अगेन मैंने आपको बताया था कि लॉ ऑफ डिमांड ये कहता है कि किसी वस्तु का मूल्य, ठीक है, किसी वस्तु का मूल्य अगर बढ़ता है तो उसकी डिमांड में कमी आती है, किसी वस्तु का मूल्य कम होता है तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है। लेकिन कितना मूल्य बढ़ा, कितनी मांग में कमी आई, कितना मूल्य घटा और कितना मांग में परिवर्तन आया, ये जो प्रतिशत परिवर्तन की बात होती है ये मांग की लोच द्वारा मापा जाता है, निर्धारित किया जाता है दोस्तों। तो इसका जो सही फॉर्मूला होता है वो है percentage change in demand upon percentage change in, sorry supply नहीं है, percentage change in price, elasticity of demand with respect to price. तो सप्लाई नहीं है यहां पर, इसका सही ऑप्शन है percentage change in demand oblique, ठीक है, percentage change in price, A is the right option है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, A is the right option, ठीक है, percentage change in demand upon percentage change in price, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यही एक बात होती है दोस्तों, इनकम इलास्टिसिटी अगर पूछ रहा होता तो यहां पर याद रखिएगा, ठीक है, प्राइस की जगह क्या आ जाता, इनकम आ जाता, कि इनकम के आधार पर डिमांड, ठीक है, यानी कि मांग। अगला देखिएगा दोस्तों, dumping is a form of price discrimination at, dumping पर मूल्य भेदभाव का एक रूप है। डंपिंग के बारे में आपने शायद नहीं सुना होगा, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में यह शब्द प्रयोग होता है, लेकिन एक शब्द में भी आपने सुना हो, एंटी डंपिंग ड्यूटी। क्या सुना होगा आपने? एंटी डंपिंग ड्यूटी के बारे में आपने सुना होगा। सुनिएगा बहुत अच्छे से क्या होती है। एक देश अपने देश में, जैसे मान लीजिए चाइना कोई प्रोडक्ट अपने देश में तो जिस भी रेट पर बेच रहा हो, लेकिन इंडिया जब उसने बेचा तो अपने प्रोडक्ट का प्राइस और क्या कर लिया, कम कर लिया, यानी कि दूसरे देश में सस्ता बेच रहा है, कई बार लॉस उठा करके भी बेचता है कि हमारे प्रोडक्ट की एक बार मार्केट जनरेट हो सके, क्योंकि मार्केट तभी जनरेट हो सकती है जब प्रोडक्ट क्या होगा, कम कीमत का होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, ऐसा करने के लिए जब अपने देश से भी कम कीमत पर दूसरे देशों पर माल बेचा जाता है, ठीक है, तो उसे डंपिंग कहते हैं। जब इन देशों को पता चलता है तो ये उस पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा देते हैं, यानी कि टैक्स एक्स्ट्रा लगा देते हैं, जिससे उसके देश में वो प्रोडक्ट और भी क्या हो जाए, महंगा हो जाए। तो ये जो फायदा उठाना चाहते थे वो फायदा नहीं मिल पाता है by the way of anti dumping duty. तो याद रखिएगा, इसका प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कहां पर है, तो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन इंटरनेशनल लेवल, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर एक देश दूसरे देश का रिलेशन होता है किसमें? डंपिंग में, याद रखिएगा। तो डंपिंग और एंटी डंपिंग ड्यूटी दोनों मैंने आपको बता दी है। अगला प्रश्न, the primary objective of all production is to, सभी उत्पादन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? जितना भी उत्पादन किया जा रहा है उसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है? जितना भी उत्पादन आज की डेट में किया जा रहा है, सोचिए उसका प्राथमिक उद्देश्य क्या हो सकता है। जब हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज की बात करते हैं तो तीन ही तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं, ठीक है। कौन सा? प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, कंजम्पशन। कंजम्पशन के बाद वापस प्रोडक्शन, ठीक है। लेकिन कंजम्पशन के बाद की बात क्या आती है? आफ्टर सेल सर्विस की बात आज की डेट में करी जाती है ना। यानी कि यानी कि जो व्यक्ति को प्रोडक्ट बेचा गया है वो हमारे प्रोडक्ट से सेटिस्फाई है या नहीं है। तो सभी उत्पादन का एक ही उद्देश्य होता है, सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स। कुछ भी अगर उत्पादित किया जा रहा है, याद रखिएगा ये पेन का भी निर्माण किया गया है तो किस बिहाफ पर? सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स। भाई मेरी वांट ही तो थी, मैं चाहता था कि मैं बोर्ड पर लिखूं तभी तो इसको बनाया गया, मैं ये बोर्ड चाहता था तभी तो इस बोर्ड का निर्माण किया गया, डिजिटल बोर्ड, ठीक है। तो सारी की सारी जितना भी उत्पादन, जो भी वस्तुएं बनाई जा रही हैं, वो सभी मनुष्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए या उनकी जो चाहत है उसको पूरा करने के लिए बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो नीड्स और वांट्स में थोड़ा सा फर्क होता है। नीड्स उनको कहते हैं जो बहुत ही जरूरी हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान। इसके बाद जो भी चीजें आप चाहते हैं ना, वो नीड नहीं होती हैं, वो वांट्स में गिनी जाती हैं। चलिए आगे आते हैं दोस्तों। Which of the following is an indirect tax, इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है? प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष दो प्रकार के कर होते हैं, आप सभी लोग जानते हैं। अप्रत्यक्ष कर वह कर होते हैं जो इंपोज किसी और पे किए जाते हैं, वसूली किसी और से करी जाती है। और फिलहाल हम और आप कस्टमर हैं, तो चाहे डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स हो, पे किसको करना होता है? हमें ही पे करना होता है। जितने भी प्रोडक्ट आप खरीद करके लाते हो जिनके ब्रैकेट में लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, तो सारे टैक्स किसने पे किए? आपने पे किए। एक रेस्टोरेंट आप जाते हो खाना खाने के लिए तो वहां पर भी आपको एक टैक्स पे करना पड़ता है, जीएसटी आप जानते हो, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। तो याद रखिएगा वो जमा करने का काम हमारा नहीं है, हमने वहां पर कंज्यूम किया खाना तो हमने तो चुकाया, तो अल्टीमेट चुकाने का काम तो कस्टमर का ही है, ठीक है। लेकिन तो यानी कि जिस पे लगा था वो उसको वसूल कर सकता है। इनमें से इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा है? तो एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी, हालांकि अभी भी जो प्रोडक्ट जीएसटी से बाहर रखे गए हैं, एक्साइज ड्यूटी को वैसे तो जीएसटी में समाहित कर दिया गया है, क्योंकि जीएसटी जब से आया ना 1 जुलाई 2017 से सारे के सारे टैक्स उसमें सबस्यूम कर दिए गए, लेकिन अभी भी जो चीजें टैक्स जीएसटी के दायरे से बाहर रखी गई हैं, जैसे अल्कोहल की बात कर लीजिएगा, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की बात कर लीजिएगा, तो इस पर अभी भी एक्साइज ड्यूटी लगती है। तो एक्साइज ड्यूटी नाम का टैक्स होता है जिसे उत्पाद कर कहते हैं, और ये इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स का इंडिया में रेगुलेटर कौन है? तो वो याद रखिएगा CBIC, central board of indirect tax, indirect taxes and customs, CBIC. जैसे डायरेक्ट टैक्सेस का रेगुलेटर कौन है? CBDT, central board of direct taxes. ऐसे ये क्या है? CBIC, central board of indirect taxes and customs. Clear है बात? अगला बताइए दोस्तों, Taxes on the profession can be levied by whom? पेशे पर कर किसके द्वारा लगाया जा सकता है? पेशे, पेशे जैसे डॉक्टरी पेशा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट, कोई सीए है तो सीए एक पेशा है, कोई वकील है तो वकील पेशा है, पेशे से उसको आय हो रही है ना, तो पेशे पर कर कौन लगा सकता है? इनमें से आप बताइए ऑप्शन देकर के, राज्य सरकारें, पंचायत के द्वारा, राज्य और केंद्र सरकार दोनों के द्वारा, और बाई सेंट्रल गवर्नमेंट सिर्फ केंद्र सरकार के द्वारा। तो पेशे पर कर कौन लगा सकता है दोस्तों? दोनों लगा सकते हैं, राज्य सरकारें भी कर लगा सकती हैं और केंद्र सरकार भी कर लगा सकती है पेशे पर, ध्यान रखिएगा दोनों के पास यह पावर होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Which of the following is not a function of money? इनमें से कौन सा धन का कार्य यानी कि मुद्रा का कार्य नहीं है? ठीक है, मुद्रा का कार्य नहीं है। तो पहली बात है स्टोर ऑफ वैल्यू, यानी कि मुद्रा ऐसी होना चाहिए जिसको आप स्टोर कर सकें, तो यस स्टोर वैल्यू उसकी होनी चाहिए। ठीक है, संरक्षित करने की वैल्यू होनी चाहिए। ट्रांसफर ऑफ वैल्यू, उसको किसी को आप देते हैं तो वैल्यू होनी चाहिए, यस होती है। वैल्यू मेजरमेंट ये भी होता है। प्राइस स्टेबलाइजेशन, भाई मुद्रा का प्राइस स्टेबलाइजेशन से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, मुद्रा प्राइस स्टेबलाइजेशन यानी कि मूल्य की स्थिरता, ये मनी का फंक्शन नहीं है। प्राइस स्टेबलाइजेशन की अगर हम फंक्शन की बात करें तो दोस्तों ये करने का कार्य रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का सबसे पहले होता है, जो कि by the way of monetary policy, मौद्रिक नीतियों के द्वारा बाजार में प्राइस स्टेबिलिटी को बनाए रखता है। प्राइस स्टेबिलिटी होगी तभी इकोनॉमी की ग्रोथ हो सकती है, अदरवाइज कभी भी इकोनॉमी की ग्रोथ नहीं हो सकती। अगला प्रश्न, What is the meaning of closed economy? बंद अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ होता है जानते हैं? कभी सुना ये टर्म आपने, क्लोज्ड इकोनॉमी? बहुत ही अच्छा टर्म है, ठीक है, और बहुत ही आसान सा टर्म है। क्लोज्ड इकोनॉमी का मतलब है आपके दरवाजे बंद है, आपकी अर्थव्यवस्था के दरवाजे बंद हैं, यानी कि आपके देश ना कोई आ सकता है व्यापार करने के लिए, ना आप किसी के देश में जाएंगे। तो ये जो बाउंड्री के बाहर व्यापार होता है इसको इंटरनेशनल ट्रेड बोलते हैं, और इंटरनेशनल ट्रेड में हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की बात करते हैं, यानी कि आयात और निर्यात की। तो ऐसा देश जिसका ना तो कोई आयात होता है ना तो कोई निर्यात होता है, ऐसे, ऐसी इकोनॉमी को या ऐसे देश को हम क्लोज्ड इकोनॉमी के रूप में जानते हैं। दोस्तों वर्तमान में पूरे विश्व में कोई भी क्लोज्ड इकोनॉमी नहीं है। सेमी क्लोज्ड इकोनॉमी दिख सकती है, जैसे नॉर्थ कोरिया वगैरह है, सिर्फ चाइना से सामान लेता है और भी एक दो देश हैं, बाकी वो सबके साथ कोई व्यापार नहीं करता है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा बहुत अच्छे से। और क्लोज्ड इकोनॉमी की सिचुएशन में एक बात और आपको याद में रखनी है, जीडीपी बराबर होती है जीएनपी के। GDP equals to GNP only, only ये तभी हैपन होगा, ये तभी होगा जब क्लोज्ड इकोनॉमी होगी, अदरवाइज जीडीपी जीएनपी के बराबर कभी भी नहीं हो सकती। अगला प्रश्न, अब break even point, break even point, ठीक है, ब्रेक इवन पॉइंट किसे कहते हैं? ब्रेक इवन का मतलब होता है जहां पर नो नो प्रॉफिट नो लॉस की सिचुएशन हो। कोई वस्तु मैंने सौ रुपए पे बनाई और सौ ही रुपए पे बेच रहा हूं तो इसे ब्रेक इवन पॉइंट बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, यानी कि एक ऐसा बिंदु जहां पर नो प्रॉफिट नो लॉस पर चीजें चल रही हो। जैसे भारत में बहुत सारे एनजीओज हैं, वो प्रोडक्ट को उतने ही पैसे पर बेचते हैं जो उनको बनाने की लागत आती है, क्योंकि वो एनजीओ हैं, ठीक है। अगेन एनजीओ का उद्देश्य प्रॉफिट कमाना नहीं होता है। बहुत सी भारत में ऑर्गेनाइजेशन है जो no cost no profit no loss पे कार्य करती हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? The firm at zero profit, उसका कोई प्रॉफिट नहीं है, कोई कोई लाभ नहीं मिल रहा है। चलिए अगला, if a firm is operating at loss in the short period in perfect competition it should, यदि कोई फर्म पूर्ण प्रतिस्पर्धा में अल्प अवधि में घाटे में चल रही है तो उसे क्या करना चाहिए? तो उसे क्या करना चाहिए? पूर्ण प्रतिस्पर्धा बताया, जहां पर बहुत सारे क्रेता हो, बहुत सारे विक्रेता हो, सेम उत्पाद को बेच रहे हैं, तो कोई फर्म क्या है शॉर्ट पीरियड में, at loss in the short period, ठीक है, यानी कि अल्प समय में वो लॉस पे काम कर रही है, तो उसे क्या करना चाहिए? तो continue to operate as long as it covers the variable cost, यानी कि उसे कार्य करते रहना चाहिए, आज नहीं तो कल उसको प्रॉफिट मिलेगा और फिक्स कॉस्ट के साथ साथ वेरिएबल कॉस्ट भी वसूल करने का मौका मिलेगा। तो continue to operate as long, ठीक है, जितना आप आगे चल सकते हो चलो, एज इट कवर्स, जब तक आप कवर ना कर लो इवन द वेरिएबल कॉस्ट, यानी कि परिवर्तनीय लागत। दो प्रकार की लागतें होती हैं, फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो प्रोडक्शन के बदलने के साथ में नहीं बदलती है, जैसे ठीक है, जहां पर भी प्रोडक्शन किया जा रहा है उस बिल्डिंग का किराया, किराया नहीं बदलेगा, आप चाहे पांच यूनिट बनाओ प्रोडक्ट, चाहे पचास यूनिट बनाओ, उतना ही रहेगा किराया, तो वो फिक्स कॉस्ट बोलते हैं। और पांच यूनिट बनाओगे तो रॉ मटेरियल कम लगेगा, पचास यूनिट बनाओगे तो रॉ मटेरियल ज्यादा लगेगा। तो ये जो कॉस्ट होती है इसी को किस नाम से जानते हैं दोस्तों? वेरिएबल कॉस्ट के नाम से जानते हैं। अगला, which one of the following represents the saving of the private corporate sector, निम्नलिखित में से कौन सा निजी कॉर्पोरेट क्षेत्र की बचत का प्रतिनिधित्व करता है? तो जितना भी कॉर्पोरेट सेक्टर है उसकी बचत को किस नाम से जानते हैं? उसकी बचत ही अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होती है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट जिसे एक और नाम से हम जानते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स के नाम से। ये रिटेन्ड अर्निंग्स यानी कि ये जो ये वो प्रॉफिट होता है जो डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाता है, वितरित नहीं किया जाता है, इसको आगे कंपनी की ग्रोथ में लगाया जाता है, क्योंकि जब कंपनी ग्रो होगी तो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन होगा, यानी कि आपका शेयर जो भी आपने इस कंपनी में अपना पैसा लगा रखा है वो पैसा आपका बढ़ेगा by the way of stake, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला, which of the following is not an investment expenditure in goods and services, निम्नलिखित में से कौन सा सामान और सेवाएं, यानी कि सामान की जगह हम वस्तु भी कर सकते हैं, यहां पर याद रखिएगा वस्तु और सेवाओं में निवेश व्यय नहीं है। जल्दी से बताइए इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर क्या होता है? जैसे मैंने घर खरीदा वो क्या होगा? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगा, लेकिन पूछ रहा है, ठीक है, expenditure in goods and services, ठीक है, which of the following is not an not an investment expenditure in goods and services. तो इसका जो सही ऑप्शन यहां पर है दोस्तों क्योंकि बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं तो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू में घर नहीं आता है। परचेज ऑफ अ हाउस, ठीक है, ये एक इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर नहीं है इन गुड्स एंड सर्विसेज, यानी वस्तुओं और सेवाओं के आधार पर नहीं है। अदरवाइज याद रखिएगा ये कैसा है, ये इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगा अगर हम बात इंडिविजुअल की कर रहे हैं तो, इंडिविजुअल यानी कि व्यक्तिगत तौर पर, अदरवाइज नहीं है। Otherwise an increase in business inventories है, expansion of main plant of the company है, परचेज ऑफ मशीनरी है, लेकिन हाउस घर के लिए नहीं है, ठीक है। अगला, the demand for labour is called, श्रम की मांग क्या कहलाती है? श्रम की मांग क्या कहलाती है? चार ऑप्शन है आपके पास, याद रखिएगा। श्रम की डिमांड कब होगी? जब फाइनल प्रोडक्ट की डिमांड होगी ना। मान लीजिए ये ये प्रेजेंटर है, ये प्रेजेंटर की डिमांड मार्केट में बहुत ज्यादा आ रही है, मैं इस प्रेजेंटर को बनाने वाला हूं, मुझे ऑर्डर मिला, ठीक है, नॉर्मली 100 यूनिट में प्रोड्यूस करता था, मुझे अब ऑर्डर मिला कि 1000 यूनिट चाहिए, 1000 यूनिट्स के ऑर्डर मुझे मिल गए। अब मुझे क्या चाहिए होगा? अब ज्यादा से ज्यादा बनाने वाले लोग चाहिए होंगे जो जल्दी से जल्दी इस प्रेजेंटर को बना सकें। समझ गए आप मेरी बात ही नहीं? तो श्रम की मांग कब हुई? जब एक पहले से प्रोडक्ट की मांग आई ना, तो श्रम की मांग किसी पर आधारित होती है, अदरवाइज श्रम की मांग नहीं होगी। तो श्रम की मांग को हम डिराइव्ड डिमांड के नाम से, यानी कि व्युत्पन्न मांग के नाम से जानते हैं दोस्तों। अगला, फोर्स्ड सेविंग रेफर्स टू, जबरन बचत का उल्लेख है। जबरन बचत, फोर्स्ड सेविंग किसे कहते हैं? सेविंग का फॉर्मूला क्या होता है, एक बात याद रखिएगा, इनकम यानी कि जो भी आप अर्न करते हैं, अर्न करने के बाद बहुत सारे आपके खर्चे होते हैं, इनकम से एक्सपेंडिचर को माइनस कर देते हैं तो जो पैसा बच जाता है उसे ही सेविंग कहते हैं। नहीं बचेगा तो सेविंग जीरो हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। जितना आपने कमाया उतना आपने खर्च कर दिया तो सेविंग आपकी क्या हो गई, जीरो। अब फोर्स्ड सेविंग का मतलब क्या है समझिएगा। फोर्स सेविंग का मतलब है a reduction of consumption consequent to rise in price. समझिएगा, अब क्या हो रहा है, किसी वस्तु का मूल्य जो है बढ़ रहा है, मूल्य बढ़ रहा है तो क्या होगा, आपका पैसा ज्यादा लगेगा ना। कोई वस्तु 100 रुपए की थी अब 150 की मिलने लगेगी, तो आपको 50 रुपए ज्यादा देना होगा ना, तो, तो सेविंग आपकी और कम हो गई। अब कहते हैं इससे फोर्स्ड सेविंग। जब प्राइस बढ़ा तो हमने क्या कर लिया, ठीक है, रिडक्शन इन कंजम्पशन, उपभोग में कमी कर ली। जैसे मैं सिंपली अभी बात आपको बताऊं रिसेंटली, तो आपको पता है ना टमाटर का प्राइस एकदम से 200-250 रुपए में पहुंच गया। नॉर्मली पहले जहां टमाटर का इस्तेमाल ज्यादा किया जाता था, ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने टमाटर का इस्तेमाल ही कम कर दिया। जहां पहले हाफ के जी आता था, प्राइस बढ़ गया तो हमने क्या कर दिया, बिल्कुल और कम कर लिया, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल और कम कर लिया। जब भी बाजार जाते थे इतना ही ले आते थे, 1 किलो, 1.5 किलो, 2 किलो, तो हमने क्या कर लिया, कंजम्पशन को और कम कर लिया। इसको कहते हैं दोस्तों फोर्स्ड सेविंग, ठीक है, कि आपकी, आप अपनी क्वांटिटी में कमी ला रहे हैं, प्राइस तो बढ़ गया तो पैसे तो ज्यादा देने थे, तो हमें एक सेविंग करनी है तो हमने क्वांटिटी में और कमी कर ली जिससे हम वहां पर मैच कर सके चीजों को, अपनी सेविंग को। तो सही ऑप्शन इसका ए है, याद रखिएगा, reduction of consumption consequent to a rise in price. अगला, Which Indian industry is employing large number of workers? कौन सा भारतीय उद्योग बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में श्रमिकों को रोजगार दे रहा है? जल्दी से बताइए। बड़ी संख्या में सबसे ज्यादा रोजगार कौन सा क्षेत्र देता है? तो याद रखिएगा आफ्टर एग्रीकल्चर सबसे ज्यादा रोजगार भारत में कृषि क्षेत्र देता है। एग्रीकल्चर सबसे ज्यादा लोग कृषि के कार्यों में लगे हुए हैं, क्योंकि भारत की अधिकांश जनसंख्या आज भी गांवों में निवास करती है। तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों। उसके बाद नाम आता है टेक्सटाइल का, कपड़ा उद्योग का। आफ्टर, आफ्टर एग्रीकल्चर टेक्सटाइल जो है इस सेक्टर में सबसे ज्यादा लोग कार्यरत हैं और यह भारत का सबसे पुराना कार्य भी है, याद रखिएगा। आपको पता है अंग्रेज वगैरह जब भारत आए थे, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करी थी, तो पहली फैक्ट्री सूरत में कपड़े की ही ओपन करी गई थी। कॉटन का बहुत पुराना व्यापार भारत में है। दैट्स वाई अब भारत का कॉटन इंटरनेशनल लेवल पर आपको पता है ब्रांड नेम दे दिया गया है उसको, किस नाम से जाना जाता है? कस्तूरी कॉटन के नाम से जाना जाता है। भारत का जो कॉटन है सबसे ज्यादा इस्तेमाल भारत का कॉटन किया जाता है, ठीक है, विदेशों में भी, तो याद रखिएगा कस्तूरी कॉटन के नाम से जाना जाता है। अगला, social accounting system in India is classified into, Bharat में सामाजिक लेखा प्रणाली को में वर्गीकृत किया गया है। सोशल अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है? एक कंपनी बहुत सारे कार्य कर रही है ना, उनके द्वारा किए गए कार्यों का सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट है, सोसाइटी को क्या लाभ मिला है। जब भी कोई कंपनी कोई प्रोडक्ट बनाती है तो सोसाइटी लाभान्वित होती है ना, समझ गए आप मेरी बात या नहीं? जैसे अगेन जिस भी कंपनी ने ये डिजिटल बोर्ड बनाया तो समाज लाभान्वित हुआ ना इससे, ठीक है। बच्चे ऑनलाइन घर बैठे पढ़ाई कर सकते हैं, उनको एक अच्छा विजिबिलिटी दिख रही है ना, समझ गए आप मेरी बात ही नहीं? तो सोशल अकाउंटिंग सिस्टम यही है कि आप जो प्रोडक्शन कर रहे हो उनका सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट है। जैसे कई कंपनियां टोबैको प्रोड्यूस कर रही हैं, अब आपको पता है निगेटिव हेल्थ इंपैक्ट है, ठीक है, वो जो भी प्रोडक्ट बाजार में बेच रही हैं वो तो हेल्थ के बिहाफ पर बिल्कुल बेकार है। तो आप जो भी कार्य कर रहे हैं उनका सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट है, तो इस इंपैक्ट को तीन जगह पर क्लासिफाई किया गया है, इनकम, प्रोडक्ट और एक्सपेंडिचर। आय, उत्पाद और व्यय के रूप में इनको वर्गीकृत किया गया है। सोशल अकाउंटिंग सिस्टम इन्हीं तीनों चीजों पर आधारित होता है। अगला, which of the following does not form a part of the foreign exchange reserve of India? Bharat का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, जिसको शॉर्ट में हम फॉरेक्स के नाम से जानते हैं, किस नाम से? फॉरेक्स के नाम से जानते हैं। तो फॉरेक्स में क्या शामिल नहीं है बताता हूं अभी, वैसे सुन लीजिएगा फॉरेक्स क्यों चाहिए होता है। फॉरेक्स इसलिए चाहिए होता है क्योंकि विदेशों के साथ व्यापार करना है और विदेशों के साथ व्यापार करने के लिए विदेश की मुद्रा चाहिए होती है। दैट्स वाई फॉरेन एक्सचेंज है और फॉरेन एक्सचेंज मार्केट भी होती है जहां पर हमें दूसरे देशों की करेंसी मिल जाती है। हालांकि भारत जैसा देश अब क्या कर रहा है, विदेशी मुद्रा पर बहुत ज्यादा निर्भर ना होना पड़े, इसलिए जिन भी देश के साथ व्यापार कर रहा है उनसे लोकल करेंसी में यानी कि रुपए में व्यापार को बढ़ावा दे रहा है। 19 देशों के साथ एग्रीमेंट भी साइन किया जा चुका है, 19वां देश बांग्लादेश है। यहां पर इसका क्या मतलब है समझिएगा। देखो, गोल्ड शामिल होता है फॉरेक्स में, गोल्ड शामिल होता है, सोना। देन फॉरेन करेंसी एसेट्स भी शामिल होती हैं जिनको एफसीए के नाम से जानते हैं।
Foreign currency and securities held by the banks and corporate bodies, ये काउंट नहीं होता है, ठीक है। एसडीआर यानी कि special drawing rights, special drawing rights याद रखिएगा, ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की करेंसी का कार्य करती है। ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की करेंसी है जिसको हम पेपर गोल्ड के नाम से भी जानते हैं। कहीं चलती नहीं है लेकिन बुक्स बुक कीपिंग के काम में आती है। पुस्तपालन जिसको हिंदी में कहते हैं लेखा जोखा रखना, उसके कार्य ये करेंसी आती है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स एसडीआर के नाम से जानी जाती है। अगला, for which tax was constitutional status given much later after its introduction in small way in 1994-1995। कौन सा टैक्स ऐसा है जो भारत में बहुत देर में आया, उन्नीस सौ चौरानबे पंचानबे में? तो दोस्तों भारत में सबसे लास्ट में जो टैक्स आया है, ठीक है, जो आज की डेट में एक बहुत बड़ा इंपैक्ट भी रखता है, वह है दोस्तों टैक्सेस ऑन सर्विसेज। उन्नीस सौ चौरानबे पंचानबे के बजट में सर्विस टैक्स को इंट्रोड्यूस किया गया था। Service tax is now a part of GST. GST का फुल फॉर्म ही है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। और जितनी भी सर्विसेज आप अवेल करते हैं, ठीक है, जैसे अगेन आपने इंस्टीट्यूट पे पढ़ाई के लिए जो यहां पर फीस चुकाई है उस पर भी जीएसटी लगी है, उसे ही सर्विस टैक्स कहते हैं। आप रेस्टोरेंट में जाते हो खाना खाने के लिए, वहां पर भी क्या देते हो, जीएसटी आप पे करते हो। तो जितनी भी सर्विसेज आप अवेल कर रहे हो उन पर जीएसटी आप पे करते हो, ठीक है। Who presented the union budget in 1970? 1970 में केंद्रीय बजट किसने प्रस्तुत किया था? तो दोस्तों सबसे ज्यादा बजट प्रस्तुत करने का कीर्तिमान मोरारजी देसाई के पास है। 10 बार मोरारजी देसाई ने बजट प्रस्तुत किया है, 10 बार याद रखिएगा, 10 बार। उसके बाद इन्होंने क्या किया था, रेजिग्नेशन दे दिया था अपना 1970 में। रेजिग्नेशन कब दिया था? ठीक है, जब इंदिरा गांधी जी देश के प्रधानमंत्री थी। और याद रखिएगा उसी समय क्या हुआ था, ये देश की वित्त मंत्री भी बन गई थी, वित्त मंत्री का भी कार्यभार इन्होंने ही संभाल लिया था। इसलिए पहली वित्त मंत्री के रूप में इंदिरा गांधी जी जानी जाती हैं, पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री के रूप में निर्मला सीतारमन को जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। तो इसका सही ऑप्शन है इंदिरा गांधी। तो 1970 का यूनियन बजट किसने प्रस्तुत किया था? इंदिरा गांधी जी ने प्रस्तुत किया था। अगला, self reliance was the main objective of, self reliance यानी कि आत्मनिर्भर। आज जो प्रधानमंत्री मोदी जी बात करते हैं ना, ठीक है, वोकल फॉर लोकल, ठीक है, यानी कि अपनी इकोनॉमी को सपोर्ट करिए, यहां के लोगों से सामान खरीदिए, यही है आत्मनिर्भर बनना। जो दूसरे देशों से वस्तुएं मंगाई जा रही हैं वो ना मंगानी पड़े, अपने ही देश में उनका उत्पादन हो सके। तो इस ये सिक्स्थ प्लान में इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, सिक्स्थ प्लान याद रखिएगा, सिक्स्थ प्लान। अगला दोस्तों, Who made the statement multi-purpose river valley projects are new temples of modern India? बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं आधुनिक भारत के नए मंदिर हैं, यह कथन किसने कहा था या किसने दिया था? बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं, तो याद रखिएगा नदी पर जो डैम वगाने, डैम वैम बनाने का कार्य किया जाता है, ये सब इसी प्रोजेक्ट का हिस्सा होते हैं। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के नाम से ये सभी डैम वगैरह बनाए जाने को काउंट किया जाता है। डैम बनती है तो आप जानते हो सिंचाई का साधन हो जाता है, आस पड़ोस जहां पर भी डैम है वहां से नहरें निकाल दी जाती हैं, तो जहां जहां तक वो नहरें जाती है वहां वहां तक एक तो सिंचाई का साधन हो जाता है, दूसरा बिजली का उत्पादन होता है डैम से। तो याद रखिएगा ये सब चीजें हैं। तो अगेन इनको मॉडर्न टेम्पल, ये किसने कहा था? ये कही थी बात जवाहरलाल नेहरू, देश के पहले प्रधानमंत्री, देश के पहले प्रधानमंत्री ने यह बात कही थी। अगला, the community development programme was launched in the year, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, इसे पहली पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ बावन में, 1952 में इसको लॉन्च किया गया था। और यह भी विकास से संबंधित एक प्रोग्राम था जहां पर समुदायों का विकास करना था। किसका? समुदायों का विकास करना था। अगला दोस्तों, Indian special economic rules amendment came in the year, ठीक है, ये कब आया था? Indian special economic rules amendment यानी कि बदलाव, याद रखिएगा इन्हीं बदलाव से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का निर्माण हुआ था। हालांकि ये पहले बन चुकी थी क्योंकि ये तो सिर्फ अमेंडमेंट था, ठीक है। Special economic zones, special economic zones यानी कि शॉर्ट में हम कहें तो सेज। सेज क्या होती हैं? सेज क्या होती हैं? तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स विशिष्ट आर्थिक परिक्षेत्र होती हैं, ठीक है। यहां पर से व्यापार करने में फायदा दिया जाता है, व्यापार करने में बहुत सारे इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, फायदे दिए जाते हैं। सरकार ही सेज एरिया डिक्लेयर करती है कि दिस एरिया, ठीक है, अब सेज के नाम से जाना जाएगा या इस एरिया को हमने सेज बना दिया है। तो ये आए तो थे 2000 में, ठीक है। और संशोधन की बात करें तो संशोधन कब हुआ था इनमें? 2006 में, जिससे सेज को और ज्यादा नई पॉलिसीज बना दी गई थी और रिलैक्सेशन दे दिया गया था सेज को, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स। अगला, Which five year plan needs to be correct among the following, इनमें से किस पंचवर्षीय योजना को ठीक करने की आवश्यकता है? तो पहली पंचवर्षीय योजना इक्यावन से छप्पन बिल्कुल सही है, तीसरी पंचवर्षीय योजना इकसठ से छाछठ और दूसरी छप्पन से इकसठ बिल्कुल सही है, तीसरी हाँ दूसरी छप्पन से इकसठ है बिल्कुल, फोर्थ 66 टू 71 ये गलत है। चौथी पंचवर्षीय योजना आई थी 69 से 74, क्योंकि 66 के बाद से 69 तक क्या रहा है? प्लान हॉलिडे रहा है। क्या रहा है? प्लान हॉलिडे रहा है, याद रखिएगा, यानी कि योजना अवकाश। तो इनमें से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, नीड्स टू बी करेक्टेड, जिनको करेक्ट की आवश्यकता है वो है दोस्तों यहां पर फोर्थ। अगला, Which of the following is not a central problem of an economy, निम्नलिखित में से कौन सी अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या नहीं है? अर्थव्यवस्था के अंतर्गत समस्याएं क्या होती हैं? क्या उत्पादन करना है, कैसे उत्पादन करना है, किसके लिए उत्पादन करना है, ये सभी सेंट्रल प्रॉब्लम्स होती हैं इकोनॉमी की। अब आपसे पूछा जा रहा है कौन सी प्रॉब्लम्स नहीं है, तो व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या उत्पादन करें, ये प्रॉब्लम है। हाउ टू प्रोड्यूस, उत्पादन कैसे करें, मशीन मेड ज्यादा ध्यान में रखें या व्यक्तियों को ज्यादा काम पर लें। तीसरा है फॉर होम टू प्रोड्यूस, उत्पादन किसके लिए करना है। और चौथा है वेयर टू प्रोड्यूस, वेयर का कोई फर्क नहीं पड़ता है।
याद रखिएगा वेयर का कहां पर उत्पादन करना है इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। उत्पादन क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है, किसके लिए करना है, ये सेंट्रल प्रॉब्लम्स हैं। अगला दोस्तों, Which among the following is known as the father of modern economics? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आप सभी लोग जानते होंगे। मॉडर्न इकोनॉमिक्स के फादर यानी कि पिताजी कहे जाते हैं एडम स्मिथ, और एडम स्मिथ को ही कैपिटलिज्म का फादर भी कहते हैं। किसका? कैपिटलिज्म का, कैपिटलिज्म का, ठीक है, कैपिटलिज्म। और इन्होंने free market economy, free market economy को प्रमोट किया था, फ्री मार्केट इकोनॉमी, ठीक है। और एक और इनका आया था लेजी फेरी, ठीक है, लेजी फेरी आप याद रखिएगा, ये भी यही दर्शाता है, ये भी यही दर्शाता है, ठीक है, कि क्या करना है, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, there is no government interference, तभी ये लेजी फेरी याद रखिएगा इसको। अगला दोस्तों, With which of the following name is the critical minimum effort theory is associated with? Critical minimum effort theory किससे संबंधित है, कौन से नाम से? तो दोस्तों ये एच लिम्बस्टीन टी, ठीक है, लिबेनस्टीन से संबंधित है, लिबनेस्टीन, एच लिबनेस्टीन। अब क्रिटिकल मिनिमम एफर्ट थ्योरी क्या होती है सुन लीजिएगा। Critical minimum effort theory, the theory of critical minimum effort is associated with the name of Harvey Leibenstein, ठीक है, हार्वे लिम्स्टीन याद रखिएगा। The theory is based on the relationship between the three factors that is per capita income, population growth और इन्वेस्टमेंट। प्रति व्यक्ति आय क्या है, जनसंख्या में कैसी वृद्धि है, और तीसरा यहां पर क्या है, इन्वेस्टमेंट, यानी कि निवेश की क्या स्थिति है देश में। इसी को दोस्तों हम क्रिटिकल मिनिमम एफर्ट थ्योरी के नाम से जानते हैं। इन्हीं चीजों पर फोकस किया जाता है इस थ्योरी में। अगला, the absorption approach analysing the effects of devaluation has been developed by whom? अवमूल्यन के प्रभावों का विश्लेषण करने वाला अवशोषण दृष्टिकोण किसके द्वारा जारी किया गया था? अवमूल्यन के प्रभावों का विश्लेषण करने, अवमूल्यन क्या होता है? डीवैल्यूएशन। डीवैल्यूएशन यानी कि डॉलर के अगेंस्ट में अपने रुपए की वैल्यू को कम कर देना, और ये वैल्यू सरकार के द्वारा कम की गई हो तभी डीवैल्यूएशन कहते हैं। अगर बाजार के कारणों के द्वारा कम हुई है तो याद रखिएगा इसे किस नाम से जानते हैं? बाजार के कारणों से अगर कम हुई है तो किस नाम से जानते हैं, जल्दी से बताइए। तो अगेन सुनिएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। एब्जॉर्प्शन अप्रोच की बात हो रही है यहां पर, एब्जॉर्प्शन अप्रोच, एब्जॉर्ब करना, तो क्या एब्जॉर्ब करना है, क्या एब्जॉर्ब करना है सुनिएगा। इसका सही ऑप्शन है सिडनी अलेक्जेंडर, ठीक है, लेकिन सुन लीजिएगा, absorption approach to the balance of payments states that a country's balance of trade will only improve if the country's output of goods and services increases by more than its absorption, where the term absorption means expenditure by domestic residents on goods and services.
सिडनी अलेक्जेंडर ने क्या कहा? तो सिडनी अलेक्जेंडर ने यह कहा, कोई भी देश की स्थिति तभी ही सुधर सकती है उसका बैलेंस ऑफ ट्रेड, जो कि याद रखिएगा बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंतर्गत बैलेंस ऑफ ट्रेड आता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब क्या होता है? विदेशों से कितनी चीजें आपने खरीदी जो आपको पैसा देना है, और कितने देशों को चीजें बेची जिनसे आपको पैसा लेना है। तो अपनी करेंसी दूसरे से क्लेम करना, दूसरे की करेंसी, ठीक है, खुद से रिलेट करना, इसी को हम, इस प्रक्रिया को ही किस नाम से जानते हैं? इस प्रक्रिया को ही, ठीक है, हम यहां पर एब्जॉर्प्शन अप्रोच के नाम से जानते हैं। तो एब्जॉर्प्शन अप्रोच का मतलब क्या निकला, समझ लीजिएगा बहुत अच्छे से कि अगेन उत्पादन इतना ज्यादा करना है जो अपने एब्जॉर्प्शन से ज्यादा हो, यानी कि यहां की खपत से ज्यादा उत्पादन होगा, तभी हम अंतरराष्ट्रीय स्तर पर सुधर सकेंगे, बैलेंस ऑफ पेमेंट अपना सुधार सकेंगे। अगला, by whom was the physical quality of life index calculated for the first time? जीवन क्या भौतिक गुणवत्ता सूचकांक की गणना पहली बार किसके द्वारा की गई थी? Physical quality of life index ये पहली बार गणना किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों ये गणना करी गई थी मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। सुन लीजिएगा बहुत अच्छे से, developed by Maurice D Maurice in 1970s, mid 1970s, यानी कि 1970 के दशक, 1970 के दशक के मध्य में, 1970 के दशक के मध्य में इसको किसके द्वारा डेवलप किया गया था? डेवलप किया गया था इसको मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। और इसके तीन पिलर्स होते हैं। तीन पिलर्स कौन-कौन से हैं? वो तीन पिलर्स हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट यानी कि जीवन प्रत्याशा दर, दूसरा है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट यानी कि शिशु मृत्यु दर, और तीसरा यहां पर है बेसिक लिटरेसी रेट यानी कि, यानी कि सामान्य, ठीक है, सामान्य साक्षरता दर, सामान्य साक्षरता दर ध्यान रखिएगा। तो ये पैर, ये क्या है, पिलर्स हैं और ये इनके बारे में है। अगला देखिएगा प्रश्न, which of the following is true when the nominal GDP is equal to real GDP? जब मात्र नाम मात्र जीडीपी वास्तविक जीडीपी के बराबर हो तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? नॉमिनल और रियल जीडीपी क्या होती है सुन लीजिएगा। देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि नेशनल इनकम को अगर निकालना है तो दो ईयर होने चाहिए। कौन कौन से दो ईयर? नेशनल इनकम को अगर कैलकुलेट करना है तो एक होता है बेस ईयर, ठीक है, बेस ईयर, और एक होता है, ठीक है, करंट ईयर। क्या होता है? करंट ईयर होता है। तो बेस ईयर की बात कर लो, करंट ईयर की बात कर लो। तो बेस ईयर में समझ लीजिएगा यहां पर, ठीक है, बेस ईयर वो ईयर होता है जहां से चीजें शुरुआत हो रही होती हैं। जैसे नेशनल इनकम का बेस ईयर है 2011 और 12, 2011 और 12 बेस ईयर, करंट ईयर। तो याद रखिएगा बेस ईयर में ही, बेस ईयर में ही करंट ईयर की वैल्यू क्या होती है? इक्वल होती है, अदरवाइज इक्वल कभी भी नहीं होती। तो इसका सही ऑप्शन है GDP deflator is equal to 1। GDP deflator का मतलब ही यही होता है nominal GDP upon real GDP into 100। ये होता है जीडीपी डिफ्लेटर, ये इसे इंप्लिसिट प्राइस डिफ्लेटर के नाम से भी जानते हैं दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं। The national income is equal to, राष्ट्रीय आय के बराबर है। इनमें से चार फॉर्मूला है, देख लीजिएगा और बताइए राष्ट्रीय आय का फॉर्मूला कौन सा है, इनमें से कौन सा राष्ट्रीय आय के बराबर है। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय आय की जब बात करते हैं तो हम किसकी बात करते हैं, एनएनपी की बात करते हैं, नेट नेशनल प्रोडक्ट की बात करते हैं, ठीक है, नेट नेशनल प्रोडक्ट। तो समझिएगा इसका सही ऑप्शन है net national product minus indirect taxes plus subsidies. जो अप्रत्यक्ष कर हैं उनको माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, अप्रत्यक्ष करों को माइनस करने के बाद हम जोड़ते किसको हैं, सब्सिडीज को जोड़ने का कार्य करते हैं यहां पर। अगला, which of the following is the difference between GDP and NDP? GDP और एनडीपी में क्या फर्क है? तो जीडीपी से, ठीक है, अगर हम क्या करें, अगर हम डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे तभी तो हम एनडीपी, एनडीपी पे पहुंचेंगे। समझिएगा बात को, indirect depreciation cost is the right option. इसका सही ऑप्शन क्या है? Depreciation cost, depreciation cost. In macro economics disposable income refers to, समष्टि अर्थशास्त्र में प्रयोज्य आय का तात्पर्य क्या है? प्रयोज्य आय किसे कहते हैं? प्रयोज्य आय का तात्पर्य क्या है? यानी कि डिस्पोजेबल इनकम, डिस्पोजेबल इनकम। तो वैसे याद रखिएगा डिस्पोजेबल इनकम वो इनकम होती है जो आप बाजार में खर्च कर सकते हो। जैसे आपको सैलरी मिलती है या कहीं से इनकम आपकी आती है तो आप सबसे पहले क्या करते हो, उन खर्चों को निकालते हो जो आपके मैंडेटरी होते हैं, जो आपके मैंडेटरी होती हैं और जो आपकी लायबिलिटीज भी हैं। आज नहीं तो कल क्या करना है, चुकाना ही चुकाना है। तो इसके हिसाब से डिस्पोजेबल इनकम को क्या कहते हैं, इन आफ्टर टैक्स इनकम। किस नाम से? कर के पश्चात आय, कर के पश्चात जो आय निकल करके आती है उसे ही किस नाम से जानते हैं, उसे ही दोस्तों हम डिस्पोजेबल इनकम के नाम से जानते हैं। अगला दोस्तों, which of the following is not a method for for redeeming public debt. निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक ऋण चुकाने का तरीका नहीं है? इनमें से कौन सा सार्वजनिक ऋण चुकाने का तरीका नहीं है? यानी कि पब्लिक डेट, सरकार के द्वारा लिए गए ऋण को चुकाने का तरीका इनमें से कौन सा नहीं है? तो कैपिटल लेवी, ये भी एक प्रकार का टैक्स होता है, लगाया जाता है, पैसे आएंगे तो चुका देंगे, ठीक है। सिंकिंग फंड्स ये भी है दोस्तों, टर्मिनल एन्युटीज भी है। क्या नहीं है यहां पर? तो कौन सा मेथड नहीं है? तो याद रखिएगा, सॉरी, ग्रांट्स इन एड यानी कि सहायता अनुदान जो है वो नहीं होता है। ग्रांट्स इन एड यानी कि सहायता अनुदान नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। अगला, the non exclusion principle is related to, non exclusion principle, non exclusion principles किससे संबंधित है? नॉन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सुनिएगा बहुत अच्छे से, यह संबंधित है पब्लिक गुड से।
यानी कि एक्सक्लूड करना क्या मतलब होता है? निकाल देना, हटा देना। इंक्लूड मतलब जोड़ना, एक्सक्लूड मतलब हटा देना। तो नॉन एक्सक्लूजन मतलब जिनको आप एक्सक्लूड नहीं कर सकते वो भी उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। जैसे पार्क के अंदर जो आप पार्क जा रहे हो ना, पार्क क्या है? प्रोडक्ट सभी के लिए है। पार्क के अंदर बहुत सारी सुविधाएं मिल रही हो तो सुविधाएं किसके लिए? सभी के लिए। तो नॉन एक्सक्लूजन, ठीक है, यानी कि आप हटा नहीं सकते हो, ठीक है, वो भी उसका फायदा लेगा ही लेगा। तो ऐसे को हम पब्लिक गुड्स के नाम से जानते हैं, यानी कि सार्वजनिक संपत्ति, सार्वजनिक संपत्ति, ठीक है। अगला दोस्तों, inflation is unjust and deflation is expedient. Of the two perhaps deflation is the worst. The above statement was given by. मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है, मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है और अपस्फीति अनुचित है। अपस्फीति नहीं, अवस्फीति, अवस्फीति, ठीक है। अवस्फीति क्या है? अनुचित है। यानी कि इनका कहना है मुद्रास्फीति अन्यायपूर्ण है, मुद्रास्फीति से हमसे ज्यादा पैसे ले लिए जाते हैं, ठीक है, और मुद्रा अवस्फीति है तो याद रखिएगा क्या है, ठीक है, ये अनुचित है, यानी कि उचित नहीं है, सही नहीं है। दोनों में से शायद अपस्फीति सबसे खराब है, उपरोक्त द्वारा दिया गया था। अपस्फीति नहीं, अवस्फीति, अवस्फीति सबसे खराब है। यानी कि हम बात करें अगर यहां पर इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन में सबसे ज्यादा खराब कौन सा है? डिफ्लेशन है। तो डिफ्लेशन आखिर क्यों खराब है? तो याद रखिएगा यह सेंटेंस किसने दिया था? यह सेंटेंस जॉन मेनार्ड कीन्स ने दिया था, जॉन मेनार्ड कीन्स ने दिया था, ध्यान रखिएगा, जॉन मेनार्ड कीन्स। चलिए देखते हैं जल्दी से अगला प्रश्न क्या कहता है दोस्तों। Cohen and Plehan classified public expenditure on the basis of. Cohen और प्लेहन ने सार्वजनिक व्यय को के आधार पर वर्गीकृत किया। किसके आधार पर इन्होंने सार्वजनिक व्यय को, ठीक है, क्या किया था, डिफाइन किया था या वर्गीकृत यानी कि क्लासिफाई किया था दोस्तों, on the basis of benefit यानी कि लाभ के आधार पर। अब सुन लीजिएगा बहुत अच्छे से, पब्लिक एक्सपेंडिचर यानी कि सरकार के द्वारा किया गया खर्चा, इसको बेनिफिट यानी कि जिसको बेनिफिट मिल रहा है, लाभ जिसको मिल रहा है, तो सरकार के द्वारा किए गए खर्चों को लाभ के आधार पर इन्होंने चार भागों में वर्गीकृत किया था। चार भाग समझ लीजिएगा बहुत अच्छे से। एक इन्होंने क्या कहा था, public expenditure benefiting the entire entire society, यानी कि सरकार के द्वारा किया गया खर्चा जो पूरी सोसाइटी को फायदा देता है, पूरी सोसाइटी को, जैसे कि जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस वगैरह बना दिया गया, डिफेंस यानी कि आर्मी बना दी गई, स्कूल्स बना दिए गए, पब्लिक हेल्थ अस्पताल वगैरह बना दिए गए, बसेस वगैरह, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह। ये तो हो गया पहला खर्चा सरकार के द्वारा जो लाभ पूरे समाज को देता है। दूसरा खर्चा public expenditure conferring a special benefit on certain people, यानी कि सरकार के द्वारा किया गया ऐसा खर्चा जिससे कोई निश्चित निश्चित जो है लोग वही फायदा उसका उठा सकते हैं। जैसे यहां पर है administration of justice, administration of justice, ठीक है, यानी कि न्याय का प्रशासन जो है, ठीक है। तीसरा है public expenditure directly benefiting particular group of persons and indirectly the entire society. Indirectly यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से पूरे समाज को लाभ पहुंचाता है, लेकिन डायरेक्टली क्या है, ठीक है, पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पर्संस को, ठीक है, व्यक्तियों के समूह को लाभ पहुंचाएगा। जैसे यहां पर हो गया सोशल सिक्योरिटी, जैसे कि हम सोशल सिक्योरिटी या ईपीएफ की बात कर लेते हैं, ठीक है, हम हम ईपीएफ की बात कर रहे हैं, अटल पेंशन योजना की बात कर लो, ये सब सोशल सिक्योरिटी में आता है। पब्लिक वेलफेयर यानी कि गरीबों के लिए कई योजनाएं सरकारें बनाती है ना, पब्लिक वेलफेयर, ठीक है, पेंशन सिस्टम हो गया। अनएम्प्लॉयमेंट रिलीफ, जो अनएम्प्लॉयमेंट जो अलाउंस दिया जाता है, बेरोजगारी भत्ता, अब डायरेक्टली तो जिसको मिला उसको बेनिफिट मिलेगा, लेकिन वो जब बाजार में खर्च करेगा उस पैसे को तो उससे तो पूरे समाज को लाभ मिलेगा ना। तीसरा है, अगला है चौथा, public expenditure conferring a special benefit on some individuals, यानी कि सरकार के द्वारा किया गया वो खर्चा जिसका बेनिफिट सिर्फ कुछ व्यक्तियों को ही मिलेगा। यह है subsidy granted to a particular industry. जो घर में सिलेंडर वाली सब्सिडी आती है ना, वो सब्सिडी भी तो सरकार का एक खर्चा है, लेकिन वो सब्सिडी सिर्फ उन्हीं लोगों को मिल रही है जो उसके लिए एलिजिबल हैं, तो एक पर्टिकुलर ग्रुप को ही उसका डायरेक्टली बेनिफिट मिल रहा है। तो ये चार, चार चीजें, ठीक है, ये, आ, पब्लिक एक्सपेंडिचर को, सार्वजनिक व्यय को चार भागों में on the basis of benefit divide किया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला, Who proposed the zero based budgeting for the first time? शून्य आधारित बजटिंग का प्रस्ताव पहली बार किसने दिया था? शून्य आधारित बजटिंग दोस्तों, जीरो बेस्ड बजटिंग यानी कि हर साल चीजें जीरो से शुरू करना। अपने भारत में देखते हो ना, बजट आता है तो हर बार जीरो से शुरू होता है, पुराने अकाउंट्स क्लोज कर दिए जाते हैं और नए सिरे से सब कुछ शुरू किया जाता है। तो इसको शुरू किया था, ठीक है, पीटर पाहर ने। पीटर पाहेर ने इसको सबसे पहले शुरू किया था। 1970 में इसका कंफर्मेशन दिया गया था पीटर पाहेर के द्वारा। इंडिया में बात करें तो zero based budgeting was adopted by the department of science and technology in 1983। 1983 में, ठीक है, जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग है, department of science and technology Bharat सरकार का, उसने जीरो बेस्ड बजटिंग को अपनाया था। In 1986, the Indian government implemented zero-based budgeting as a system for determining expenditure budget. यानी कि जो व्यय का बजट था, जो खर्चा था, 1986 से सरकार ने जीरो बेस्ड बजटिंग को इंप्लीमेंट कर दिया था भारतीय बजट में, ध्यान रखिएगा। तो 1970 में पीटर पाहेर ने दिया, उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में भारत का department of department of, uh, science and technology इसने इसको अडॉप्ट किया, माना। उसके बाद 1986 में बजट में। अगला, according to the monetarist the Phillips curve in the long run is, मुद्रावादियों के अनुसार दीर्घावधि में फिलिप्स वक्र, दीर्घावधि में फिलिप्स वक्र क्या होता है? तो दीर्घावधि में फिलिप्स वक्र जो है वो दोस्तों हो जाता है वर्टिकल। कैसा हो जाता है? लंबवत हो जाता है, यानी कि इसका कोई महत्व नहीं रह जाता है। अब फिलिप्स कर्व क्या होता है, इसको ए डब्ल्यू फिलिप्स ने दिया था, पूरा इनका नाम था ए डब्ल्यू फिलिप्स, याद रखिएगा। और इन्होंने यहां पर इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर के कुछ बातें बताई थी, देखिएगा सुनिएगा। एक तरफ है इन्फ्लेशन रेट यानी कि यानी कि मुद्रास्फीति की दर, और दूसरी तरफ एक्स एक्सिस पर क्या है, बेरोजगारी प्रतिशत। तो आप देख रहे हो अगर इन्फ्लेशन ज्यादा है तो अगर ये लाइन लेते हैं यहां पर तो आप देखते हो बेरोजगारी क्या है, कम है। अगर बाजार में बाजार में शॉर्ट रन की बात हो रही है यहां पर, यानी कि मुद्रास्फीति बढ़ रही है, वस्तुओं और सेवाओं के दाम बढ़ रहे हैं, तो बेरोजगारी कम हुई है, बेरोजगारी कम हुई है क्योंकि वस्तुओं और सेवाओं के दाम बढ़ेंगे तो सप्लाई तुरंत बढ़ेगी, सप्लाई बढ़ाने के लिए प्रोडक्शन और करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को नौकरी पर लाना होगा, जरूरत होगी। लेकिन ये स्थितियां आगे चल करके लॉन्ग रन में एक बराबर हो जाती हैं। लॉन्ग रन में ये स्थितियां ऐसी हो जाती हैं, ये ऐसा कर्व हो जाता है, यानी कि कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा किसका, इन्फ्लेशन का, अनएम्प्लॉयमेंट रेट पर। क्योंकि ये स्थितियां खुद सोचो, अगर ये स्थितियां लॉन्ग टर्म चल गई तो क्या होता है, फिर तो और बेरोजगारी घट जाएगी, फिर तो बेरोजगारी और बढ़ जाएगी। रीजन, एक समय तक तो उत्पादन होगा, लेकिन जब बाजार में मांग ही नहीं होगी तो उत्पादन अपने आप क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इस बात को याद रखिएगा, ये लॉन्ग टर्म में इसका कोई मतलब नहीं बचता है। वरना अगर कभी आपसे पूछा जाए कि फिलिप्स वर्क क्या बतलाता है, तो याद रखिएगा फिलिप्स वर्क्स मुद्रास्फीति और बेरोजगारी दर के बीच में संबंध को प्रदर्शित करता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला, The value of a commodity expressed, the value of a commodity expressed in terms of money is known as, in terms of money, किसी भी कमोडिटी की वैल्यू जो कि मुद्रा के मूल्य, मुद्रा के रूप में व्यक्त की जाती है, उसे ही तो मूल्य कहते हैं, प्राइस कहते हैं। किसी भी वस्तु का मूल्य क्या है, उस प्रोडक्ट की मॉनेटरी वैल्यू, उस प्रोडक्ट की मॉनेटरी वैल्यू। इस प्रकार के आसान से प्रश्न होते हैं, बट वो आपको कंफ्यूज कर देते हैं। अगला दोस्तों, total utility becomes maximum when, कुल उपयोगिता जो है वो अधिकतम हो जाती है अगर सीमांत उपयोगिता जीरो हो। मार्जिनल यूटिलिटी अगर जीरो होगी तभी कुल उपयोगिता जो है वो क्या हो जाती है दोस्तों, वो बढ़ जाती है। ठीक है, तो देखिएगा मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब क्या है। मार्जिनल यूटिलिटी सीमांत उपयोगिता मेजर्स मापती है the change in satisfaction from consuming one additional unit.
एक एक्स्ट्रा यूनिट या एक अतिरिक्त यूनिट को जब आप कंज्यूम करते हैं, उपभोग करते हैं, उससे कितना सेटिस्फैक्शन, आपके सेटिस्फैक्शन में क्या बदलाव आया, ये मार्जिनल यूटिलिटी देखती है। और टोटल यूटिलिटी का काम क्या है? Instead measures the total amount of satisfaction of you get from all the units you consume of a good और सर्विसेज। किसी भी वस्तु या सेवाओं के सारे यूनिट को कंज्यूम करने के बाद जो भी सेटिस्फैक्शन आप फील करते हैं, जो भी आपके सेटिस्फैक्शन में बदलाव आया है, वो टोटल यूटिलिटी उसको मेजर करती है। तो टोटल यूटिलिटी अधिकतम तभी हो सकती है जब मार्जिनल यूटिलिटी जीरो हो, यानी कि one additional unit, one additional unit से आपको कोई सेटिस्फैक्शन ना मिल रहा हो, वो जीरो होगा तभी यह मैक्सिमम होगा, अदरवाइज मैक्सिमम नहीं हो सकता। ठीक है, the decrease in the quantity demanded due to a rise rise in price is called. कीमत में वृद्धि के कारण मांग की मात्रा में कही जाती है। कीमत में वृद्धि, decrease in the quantity demanded, मांग में कमी आई है, ठीक है, due to a rise in price, यानी कि वस्तु के मूल्य के बढ़ने के कारण। तो ये लॉ ऑफ डिमांड को रिलेट कर रहा है। और ऐसी स्थिति को हम किस नाम से जानते हैं? ऐसी स्थिति को हम दोस्तों मांग का संकुचन यानी कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड के नाम से जानते हैं। किस नाम से? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड, यानी कि मांग संकुचित हो गई है, मांग में कमी आई है ना, decrease in the quantity demanded. और यही, यही डिमांड एक्सपेंडेड हो जाती है अगर सिचुएशन इसके जस्ट अपोजिट हो जाती है। ठीक है, ड्यू टू द अगर प्राइस लो हो जाते तो क्या हो जाता, डिमांड का एक्सटेंशन हो जाता, डिमांड बढ़ जाती। तो ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड है, ध्यान रखिएगा। अगला, spending of money on acquiring luxury goods and services to publicly display economic power of the buyer is called. खरीदार की आर्थिक शक्ति को सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित करने के लिए विलासिता की वस्तुओं और सेवाओं को प्राप्त करने पर धन खर्च करना कहलाता है। जो बहुत लग्जरी वस्तुएं खरीदी जाती हैं ना, विलासितापूर्ण वस्तुएं, जैसे ऑडी कार लाए, फरारी लाए, ठीक है, लैम्बोर्गिनी ले आए, तो ये व्यक्ति क्यों ला रहा है? क्योंकि वो बहुत लग्जरी चीजें खरीद रहा है, उसके पास पैसा है और वो समाज को दिखाना चाहता है। तो ऐसी स्थिति को, ठीक है, ऐसी स्थिति को हम किस नाम से, इसे हम दोस्तों कॉन्स्पिकस कंज्यूमर कंजम्पशन के नाम से जानते हैं। कॉन्स्पिकस कंजम्पशन, ये कॉन्स्पिकस कंजम्पशन है। The term conspicuous consumption denotes the act of buying something, specially something expensive that is not necessary to one's life. किसी की लाइफ में उसकी आवश्यकता नहीं है, लेकिन क्योंकि उसको सामने वाले समाज को दिखाना है, नोटिस कराना है, आवश्यकता नहीं है। इकोनॉमिक्स हमेशा आवश्यकताओं पर फोकस करती है, इन चीजों पर फोकस नहीं करती है। तो नीड नहीं है, आवश्यकता नहीं है, लेकिन क्योंकि समाज को अपना लग्जरीपन दिखाओगे तो कैसे दिखाओगे? ठीक है, करोड़पति हो तो दिखने भी तो चाहिए, वो वाली बात है यहां पर। ठीक है, वो बीएमडब्ल्यू या ऑडी खरीद करके लाएगा दिखाने के लिए। अगला, When demand of a commodity depends on the demand of some other commodities, it is called. जब किसी वस्तु की मांग किसी अन्य वस्तु की मांग पर निर्भर करती है, किसी वस्तु की मांग किसी अन्य वस्तु की मांग पर निर्भर करती है, तो ये रॉ मटेरियल की मांग हो गई ना। रॉ मटेरियल की मांग किस पर निर्भर करेगी? जब फाइनल प्रोडक्ट्स की डिमांड होगी बाजार में। तो रॉ मटेरियल की डिमांड को क्या कहेंगे? रॉ मटेरियल की डिमांड हमेशा डिराइव्ड डिमांड कहलाती है, याद रखिएगा। कौन सी डिमांड? डिराइव्ड डिमांड कहलाती है, यानी कि व्युत्पन्न मांग। और डायरेक्ट जो प्रोडक्ट की डिमांड है वो क्या कहलाती है? वो डायरेक्ट डिमांड कहलाती है। अगला, the zero price elasticity of demand EP, यानी कि elasticity of price equals to zero is also called. EP अगर जीरो है तो ऐसी स्थिति को क्या कहेंगे? इलास्टिसिटी ऑफ प्राइस जीरो है तो इसको बोलते हैं दोस्तों परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड, पूरी तरह से बेलोचदार मांग, या एक और शब्द लिखा होता है पूर्णतया बेलोचदार मांग। पूर्णतया बेलोचदार मांग कुछ इस तरीके का इसका ग्राफ बनता है, देख लीजिएगा। एक तरफ प्राइस है और एक तरफ है क्वांटिटी डिमांडेड। प्राइस बढ़ घट रहा है लेकिन डिमांड बराबर है, डिमांड में कोई फर्क नहीं आ रहा है, तो इसको ईपी या ईडी जीरो के नाम से जाना जाता है। ठीक है, कोई फर्क नहीं आ रहा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इस बात में, यानी कि यह है परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। और इनइलास्टिक डिमांड का एग्जाम्पल का हो सकता है, इनइलास्टिक डिमांड का एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे बताया था ना, साल्ट हो सकता है, मेडिसिनल प्रोडक्ट हो सकते हैं, रोटी, ठीक है, यानी कि खाने पीने की वस्तुएं जो हैं वो हो सकती हैं, जहां पर मांग का नियम अप्लाई नहीं होता है। अगला, price effect is a combination of, मूल्य का प्रभाव का एक संयोजन है। जो प्राइस इफेक्ट है, मूल्य, मूल्य का प्रभाव वो किसका संयोजन है दोस्तों? यह संयोजन होता है इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। इनकम इफेक्ट का मतलब क्या है? आय में क्या प्रभाव आया, क्या बदलाव आया, और सब्स्टिट्यूशन किसी प्रोडक्ट का सब्स्टिट्यूट यानी कि उसके वैकल्पिक उत्पादों में क्या परिवर्तन आया, यही दोनों परिवर्तन कॉम्बिनेशन है किसका? प्राइस इफेक्ट, यानी कि मूल्य को तय करते हैं, मूल्य को तय करने का कार्य करते हैं। अगर लोगों की आय बढ़ रही होगी यानी कि बाजार में मनी सप्लाई बढ़ रही है, तो मूल्य वस्तुओं का बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, बताइए मुझे। अगला, Engel curve shows the relationship between, Engel curve जो है वो किसके बीच में रिलेशनशिप को एस्टैब्लिश करता है? अर्नेस्ट एंजल के द्वारा एंजल कर्व दिया गया था। एंजल कर्व बताता है level of income and quantity purchased, क्या आपकी आय का स्तर है और कितनी क्वांटिटी आपने परचेज की है। एक बात इन्होंने बताई थी जैसे कि किसी भी व्यक्ति की इनकम में जो बदलाव आता है उतने ही प्रतिशत का बदलाव फूड पे नहीं दिखता है, फूड पर किया गया प्रतिशत परिवर्तन कम हो जाता है।
सोचिए आपकी इनकम, मान लीजिए आपकी इनकम 10% बढ़ी तो क्या फूड पर भी आपका एक्सपेंडिचर 10% ही बढ़ जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। खाना तो उतना ही खाओगे ना। आय बढ़े या घटे, घटेगी तो हो सकता है पैसा ही नहीं होगा तो कम खाओगे एक रोटी, लेकिन आय के बढ़ने से ज्यादा नहीं खाने लग जाओगे चार रोटी। आपकी जो एक क्षमता है उतना ही कंज्यूम कर पाओगे, ये बात याद रखिएगा। तो फूड पर किया जाने वाला खर्च व्यक्ति की आय बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है, यह भी एंजल ने ही बताया था, ध्यान रखिएगा। अगला, which of the following theories of business cycle was put forward by Hicks? व्यवसाय चक्र का निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत हिक्स द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो जॉन हिक्स के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। इन्होंने क्या बताया? बिजनेस साइकिल। बिजनेस साइकिल क्या होता है? जब कभी भी प्रोडक्ट कोई इंट्रोड्यूस होता है, इंट्रोडक्शन होता है, ग्रोथ होता है, उसके बाद मैच्योरिटी होती है, उसके बाद डिक्लाइनिंग आ जाती है। ठीक है, कोई भी वस्तु आप देखते हो प्रोडक्ट पहले बाजार में इंट्रोड्यूस होता है, इंट्रोड्यूस होने के बाद चर्चा का पात्र बनता है, एक समय ऐसे आता है जब वो मैच्योरिटी पे आता है, तो याद रखिएगा उस समय उसमें अगर इनोवेशन किया जाता रहे तो वो कभी भी मैच्योरिटी की तरफ नहीं जाएगा, यानी कि डिक्लाइनिंग फेज में नहीं जाएगा। तो ये इनकी इनोवेशन थ्योरी बताती है, यानी कि कुछ ना कुछ बदलाव करते रहें। आप बाजार में यही तो देखते हैं, ठीक है, कोई एक कार या कोई एक प्रोडक्ट कंपनी का बिकना बंद हो जाता है, तुरंत नया मॉडल ले आती है। कोई एक मोबाइल बिकना बंद हुआ, तुरंत अगला नया मॉडल दे दिया, उस नए मॉडल में थोड़ा सा इनोवेशन कर दिया, चीजों को बदल दिया, तो ऐसे वो हमेशा प्रॉफिट में बने रह सकते हैं। आईफोन क्यों बार बार मॉडल बदल देता है अपना? तेरह के बाद चौदह के बाद पंद्रह आएगा, सोलह आएगा, सत्रह आएगा। अगर आज भी वो आईफोन तीन या चार या पांच या छह बेच रहा होता कंसिस्टेंटली, तो उसकी सेल में कमी आई हो, कमी आई होती या नहीं? बिल्कुल आई होती कमी। तो ये बात याद रखिएगा। National Rural Development Institute is located at which place? यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान। इस संस्थान का बेसिकली काम क्या है? ठीक है, रूरल डेवलपमेंट यानी कि ग्रामीण का या ग्रामीण क्षेत्रों का विकास करना, इससे संबंधित रिसर्च वगैरह पर यह कार्य करता है। कहां पर स्थित है दोस्तों? हैदराबाद में स्थित है, हैदराबाद में। तो इंस्टीट्यूट्स के हेडक्वार्टर्स भी पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, अगला दोस्तों, which crop is sown on the largest area in India? Bharat में सबसे अधिक क्षेत्रफल पर कौन सी फसल उगाई जाती है? सोचिए कि पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा जो, ठीक है, जो क्रॉप एरिया है वो उसी फसल के लिए दिया गया है। तो दोस्तों ये एरिया है राइस का, सबसे ज्यादा क्षेत्र पर राइस उगाया जाता है। और राइस का अग्रणी राज्य भारत में कौन सा है? भारत में सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन वेस्ट बंगाल में होता है, जिसे राइस बाउल या धान का कटोरा भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो भारत दूसरे नंबर पर आता है after China production of rice में, प्रोडक्शन ऑफ राइस में ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला दोस्तों, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट कोपरा, ठीक है, CORPA was amended in. Consumer protection अधिनियम यानी कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उपभोक्ता के हितों को सुरक्षित रखने के लिए बनाया गया था। अगर आपको किसी कंपनी ने ठगा है, कोई फ्रॉड प्रोडक्ट आपको बेचा है, तो आप यहां पर कंप्लेंट कर सकते हैं। पूरा का पूरा रिड्रेसल का मॉड्यूल इन्होंने डेवलप किया हुआ है और ये आया था उन्नीस में, 1986 में, लेकिन अभी हाल ही में 2019 में इसमें अमेंडमेंट कर दिया गया है। कब? 2019 में। तो 2019 में अमेंड करके अब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 डेवलप कर दिया गया, ध्यान रखिएगा। अगला, which tax is collected by panchayat, इनमें से कौन सा कर पंचायतें वसूलती हैं? भारत में तीन स्तर पर कर वसूला जाता है, एक केंद्र सरकारें कर वसूलती हैं, एक राज्य सरकारें कर वसूलती हैं और तीसरे नंबर पर आती हैं स्थानीय सरकारें। और स्थानीय सरकार भारत में दो भागों में बटी हुई हैं, एक है स्थानीय ग्रामीण सरकार और एक है स्थानीय शहरी सरकार। शहरी सरकारों में नगर पालिकाएं आती हैं और ग्रामीण सरकार में पंचायत आती हैं। तो इनमें से पंचायत के द्वारा वसूला गया कर कौन सा है दोस्तों? यह है टैक्स ऑन लोकल फेयर्स। जो गांव वगैरह में मेला लगता है ना, उन मेलों पर भी कर लगाया जाता है, क्योंकि वो पंचायत की जमीनों पर मेले लगाए जाते हैं, तो उनसे वसूलने वाला कर क्या कहा जाता है? इसे पंचायत वसूलती है, ध्यान रखिएगा। अगला, foreign currency which has a tendency of quick migration is called, विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित त्वरित प्रवासन की प्रवृत्ति होती है कहलाती है। त्वरित प्रवासन यानी कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर तुरंत क्या हो जाएगा, माइग्रेट हो जाएगा, तो ऐसी करेंसी को हॉट करेंसी कहते हैं दोस्तों, ठीक है, हॉट करेंसी। हॉट करेंसी यानी कि कुछ फायदे के लिए एक देश से दूसरे देश में मूव कर जाती हैं। बेसिकली फॉरेन इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो कुछ लाभ के लिए, ठीक है, अगर आपके वहां इंडेक्स डाउनफॉल में जा रहा होगा तो दूसरे देश में निवेश कर देते हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है दोस्तों। अगला प्रश्न, which among the following is not an apex institution, निम्नलिखित में से कौन सर्वोच्च संस्था नहीं है? इनमें से कौन सी संस्था सर्वोच्च संस्था नहीं है, जल्दी से देखिए और बताइए। तो दोस्तों इसमें जो सर्वोच्च संस्था नहीं है, देखिएगा भाई, नाबार्ड की बात कर लीजिए सर्वोच्च संस्था है, रेगुलेटर भी है। स्टेट कोऑपरेटिव बैंक ये भी सर्वोच्च संस्था है। सिडबी की बात कर ले, ये भी सर्वोच्च संस्था है। कौन सी नहीं है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर कौन कार्य करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कार्य करता है, याद रखिएगा। इसका सही ऑप्शन है एसबीआई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, When was the World Bank formed, विश्व बैंक का गठन कब हुआ था? विश्व बैंक का गठन कब हुआ था? ठीक है, कब फॉर्म हुआ था विश्व बैंक? विश्व बैंक के वर्तमान के जो प्रेसिडेंट हैं वो है अजय बंगा जी, जो कि भारतीय मूल से बिलोंग करते हैं दोस्तों। और यहाँ के चीफ इकोनॉमिस्ट हैं इंदरमीत गिल, वो भी क्या है, भारतीय मूल से ही हैं। इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था जुलाई 1944 में। कब हुआ था? जुलाई 1944 में। और एक बात याद रखिएगा, इसे ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इन सबका एस्टेब्लिशमेंट ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस में ही हुआ था, तो ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। और वर्तमान में इसमें कितने देश इसके सदस्य हैं, तो मेंबर्स की अगर हम बात करते हैं तो मेंबर्स इस समय 189 है, ध्यान रखिएगा 189 मेंबर्स हैं यहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, the capital of the International Monetary Fund is made up of, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की, ठीक है, कैपिटल, सॉरी राजधानी नहीं है, कैपिटल का मतलब है यहां पर जो मुद्रा है वो मुद्रा बनी है, किससे बनी है मुद्रा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की मुद्रा, जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पास पैसा आता है, आप ऐसे समझिए, जो आई जो आईएमएफ के पास फंडिंग आती है, वो फंडिंग कैसे आती है, पैसा कैसे इकट्ठा होता है, तो याद रखिएगा जितने भी सदस्य इसके मेंबर हैं, और कितने सदस्य इसके मेंबर हैं, आईएमएफ के मेंबर्स हैं 190। आईएमएफ के मेंबर्स कितने हैं, 190 मेंबर्स हैं। 190 मेंबर्स मिलकर के कंट्रीब्यूट करते हैं। हर एक कंट्री का एक कोटा सिस्टम है, उस कोटा सिस्टम के अकॉर्डिंग वो कंट्रीब्यूट करते हैं। सबसे ज्यादा, जो सबसे ज्यादा इसको पैसे देता है वो कौन सा है, वो है दोस्तों अमेरिका, यूएसए। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, ठीक है, फ्रॉम मेंबर नेशंस, सदस्य राष्ट्रों से मुद्रा इनके पास आती है। और आईएमएफ, ठीक है, आईएमएफ की करेंसी को किस नाम से जानते हैं, एसडीआर के नाम से जानते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स के नाम से जानते हैं। अगला दोस्तों, who sells the treasury bills in India, Bharat में ट्रेजरी बिल कौन बेचता है? दोस्तों ट्रेजरी बिल जो होते हैं ना, ये मॉनेटरी, ये याद रखिएगा, ये एक प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। इंस्ट्रूमेंट्स यानी कि लोग इनमें निवेश करते हैं और सरकार के पास इनमें से पैसा आता है। तो जब कभी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पैसे की जरूरत होती है, रिक्वायरमेंट होती है, तो वो क्या करता है, वो ट्रेजरी बिल इशू करने का कार्य करता है। टी बिल शॉर्ट में बोलते हैं। और इस समय जो है 91 डे टी बिल इशू होता है, इक्यानबे दिनों का, एक सौ बयासी दिनों का टी बिल इशू होता है, ठीक है, और 364 डे का टी बिल इशू होता है, ध्यान रखिएगा। और इनको इशू करने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है, लेकिन on the behalf of government of India, सरकार के बिहाफ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही इनको इशू करता है, ध्यान रखिएगा। और ट्रेजरी बिल हमेशा किसके मल्टीपल्स में होते हैं, ये हमेशा पच्चीस हजार के मल्टीपल्स में होते हैं, पच्चीस हजार के मल्टीपल्स में होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which year the Indian rupee was devalued two times within a month? किस वर्ष भारतीय रुपए का एक माह के भीतर दो बार अवमूल्यन किया गया था? अवमूल्यन का मतलब क्या होता है? अवमूल्यन का मतलब होता है डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपए का गिर जाना, ठीक है। लेकिन ये ये गिरावट सरकार के द्वारा तय की गई हो, सरकार के द्वारा तय की गई हो तो ऐसी गिरावट को हम डीवैल्यूएशन कहते हैं। और अगर ये मार्केट फोर्सेस यानी कि बाजार आधारित होती है तो इसे हम डेप्रीसिएशन बोलते हैं। दोनों ही स्थितियां एक ही हैं, सरकार के द्वारा किया जाए तो डीवैल्यूएशन बोलते हैं, अवमूल्यन, और अगर अपने आप हो तो उसे डेप्रीसिएशन बोलते हैं। आप देखते हो ना, रुपए के मुकाबले डॉलर पर डे चेंज होता रहता है डॉलर का प्राइस, तो ये समझिएगा, इसको बोलते हैं डीवैल्यूएशन। मान लीजिएगा एक डॉलर बराबर चल रहा था कितना, ठीक है, बराबर हम मान लेते हैं यहां पर अस्सी रुपए चल रहे थे, बराबर कितना चल रहा था? 80 रुपीस। अब अगर एक डॉलर बराबर हो जाता है 85 रुपीस तो इसे ही क्या बोलेंगे? अगर ये 80 से 85 सरकार के द्वारा किया गया है तो डीवैल्यूएशन, और अपने आप हुआ है तो डेप्रीसिएशन बोलेंगे। तो याद रखिएगा यहां पर तीन बार अब तक सरकारें डीवैल्यूएशन कर चुकी हैं। 1991 में एक ही महीने में दो बार किया गया था, देख लीजिएगा। तो Indian rupee devalued in three instances, अब तक तीन बार हो चुका है। पहली बार उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, दूसरी बार उन्नीस सौ छाछठ में किया गया था, तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानबे में। बट उन्नीस सौ इक्यानबे में दो फेज में किया गया था, एक पहली जुलाई को किया गया था उन्नीस सौ इक्यानबे को और दूसरा तीन जुलाई को किया गया था। और आपको पता है उन्नीस सौ इक्यानबे ही, ठीक है, वो, वो ईयर है जिससे चीजें बदल गई, अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से बदल गई, क्योंकि न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी को लागू कर दिया गया था। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जिसके अंतर्गत हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं। अगला, who said interest is the reward for abstinence, किसने कहा ब्याज संयम का प्रतिफल है? देखो बात तो सही है, ब्याज कब मिलता है? संयम का प्रतिफल है। आपको अगर ब्याज चाहिए तो एक साल में मिलेगा ना, दो साल में मिलेगा ना, तो उतना तो संयम आपको दिखाना पड़ेगा ना। संयम दिखाओगे तभी आपको ब्याज मिलेगा। तो संयम का प्रतिफल, आपने इतने दिन इंतजार किया, अपने पैसों को जमा किया, इंतजार किया, then आपको ब्याज मिला है। तो ये बात किसने कही थी? ये बात दोस्तों मार्शल ने कही थी, ठीक है, ये बात मार्शल ने कही थी। अगला दोस्तों, what are the debenture holders of a company, किसी कंपनी के डिबेंचर धारक उस कंपनी के क्या होते हैं? डिबेंचर धारक का मतलब क्या होता है? देखिए, कंपनियों के शेयर्स भी आप अपने पास खरीद के रख सकते हो, डिबेंचर भी खरीद के रख सकते हो। डिबेंचर को हिंदी में ऋण पत्र कहते हैं, ऋण पत्र, ठीक है, याद रखिएगा। डिबेंचर का मतलब है आपके पास जितने भी रुपए के डिबेंचर हैं, आपने डिबेंचर खरीदे होंगे तो आपने पैसे दिए होंगे, कंपनी को पैसे दिए हैं, बदले में आपको ऋण पत्र मिल गया है, ठीक है, जिस पर एक ब्याज की दर लिखी होगी। तो जितने पैसे आपने कंपनी को दिए हैं उस पर कंपनी आपको ब्याज चुकाएगी। कंपनी प्रॉफिट कमाए या ना कमाए आपको ब्याज मिलेगा। उल्टा होते हैं इसके शेयर होल्डर्स। शेयर होल्डर्स भी कंपनी में निवेश करते हैं पैसे का, लेकिन कंपनी को प्रॉफिट होता है तो कंपनी डिविडेंड देती है, नहीं प्रॉफिट होता है तो डिविडेंड नहीं देती है। तो डिबेंचर होल्डर्स क्या होते हैं? लेनदार होते हैं। इनको कंपनी से पैसा लेना है, ठीक है, इनको कंपनी से पैसा लेना है, इन्होंने कंपनी को ऋण के रूप में पैसा दिया है, तो इनको क्रेडिटर्स के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा, ये लेनदार होते हैं। अगला, what does barter transaction means, वस्तु विनिमय लेन देन का क्या अर्थ है? दोस्तों बहुत आसान है, आप सभी लोग जानते हैं, भारत में पहले वस्तु विनिमय ही चलता था। वस्तु विनिमय का मतलब क्या होता है दोस्तों? वस्तु विनिमय का मतलब क्या होता है? एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु। गेहूं आपके पास है, चावल किसी दूसरे के पास है, आपके पास गेहूं ज्यादा है, आपके आपकी मांग के अनुसार, तो दूसरे को गेहूं दे दीजिए, बदले में चावल ले लीजिए। ऐसे ही पहले चलता था क्योंकि उस समय रुपया नहीं था, रुपी बाद में है। आज की डेट में हम हर चीज रुपी के इक्विवेलेंट चीजें चेंज कर सकते हैं। होता आज भी वस्तु विनिमय है, लेकिन बदले में एक मेजरमेंट है जो ये तय कर देता है। पहले क्या होता था, एक किलो गेहूं दिया उतना ही हमें चावल मिल गया, पर दोनों का रेट तो अलग-अलग हो सकता है ना। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो क्या हुआ सही बात यहां पर, goods are exchange with goods, वस्तु का वस्तु से वस्तु से आदान प्रदान। Human development index was developed by H D H H D I, human development index को डेवलप किया था 1990 में महबूब उल हक ने। 1990 में महबूब उल हक, ये पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे, पाकिस्तान के अर्थशास्त्री याद रखेगा महबूब उल हक। तो इनके द्वारा और UNDP United Nations Development Programme के द्वारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को लाया गया था। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मानव विकास सूचकांक, जो किसी भी देश के इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में बताती है, सॉरी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में, आर्थिक विकास के बारे में। तीन चैप्टर तीन इंडिकेटर्स पर काम करती है, तीन डायमेंशन पर काम करती है। एक शिक्षा होता है, एक स्वास्थ्य होता है और एक रहन सहन का स्तर होता है। तो शिक्षा, स्वास्थ्य और रहन सहन का स्तर, इन तीनों में देखा जाता है कि क्या विकास हुआ है उस देश में। भारत की जो रैंक है वो लास्ट ईयर की है 132, कितनी है? 132 है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला, the addition to total cost by producing an additional unit of output by a firm is called. किसी फर्म द्वारा उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन करके कुल लागत में वृद्धि को क्या कहा जाता है? कुल लागत में वृद्धि हो जाएगी, एक अतिरिक्त उत्पादन करेंगे तो इसे दोस्तों हम मार्जिनल कॉस्ट के नाम से, यानी कि सीमांत लागत के नाम से जानते हैं। एक एक्स्ट्रा यूनिट को प्रोड्यूस करने की कॉस्ट को सीमांत लागत यानी कि मार्जिनल कॉस्ट कहा जाता है। Micro economics is also called, micro जब शब्द आ जाता है तो याद रखिएगा इंडिविजुअल डिसीजंस पर फोकस किया जाता है, और यही अगर मैक्रो होता है एम ए सी आर ओ, तो याद रखिएगा हम पूरे देश की बात कर रहे हैं, इन्फ्लेशन की बात कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, उसे समष्टि अर्थशास्त्र कहते हैं, इसे व्यष्टि अर्थशास्त्र कहते हैं। तो ये बेसिकली प्राइस थ्योरी होती है, क्योंकि इंडिविजुअल का इंडिविजुअल डिसीजंस किस पर निर्भर करता है? प्राइस पर। हम और आप जो भी बाजार में निर्णय लेते हैं वो on the basis of price ही तो लेते हैं। मूल्य सबसे पहले क्या पूछते हैं? अभी भी आप दुकान में जाते हो कुछ भी खरीदने, ठीक है, किसी दुकान में मान लीजिए आप कुछ साड़ी लेने गए, ठीक है, पैंट शर्ट लेने गए, तो आप क्या पूछोगे? ठीक है भैया खरीदना है, तो वो क्या कहता है, आप अपनी रेंज बताओ, पैसे बताओ कितने रुपए तक का चाहिए, तो प्राइस आ गया ना। तो इंडिविजुअल के डिसीजंस प्राइस पर निर्भर करते हैं, इसलिए इस थ्योरी को प्राइस थ्योरी के नाम से जाना जाता है। अगला, the most distinguishing feature of oligopoly is, अल्पाधिकार की सबसे विशिष्ट विशेषता है। अल्पाधिकार की विशिष्ट विशेषता क्या है? अल्पाधिकार का मतलब क्या हुआ दोस्तों?
ओलिगोपोली ये भी एक फॉर्म ऑफ मार्केट है। इस फॉर्म ऑफ मार्केट में कुछ विक्रेता होते हैं, बहुत सारे क्रेता होते हैं, मतलब फ्यू सेलर्स, ठीक है, और large number of buyers. Few sellers, जैसे भारत में टेलीकॉम का एग्जांपल ले सकते हैं फ्यू सेलर्स में। भाई टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर कौन कौन है? एयरटेल है, वोडाफोन है, ठीक है, जियो है, कुछ ही कंपनियां तो हैं, बीएसएनएल है, कुछ ही कंपनियां तो हैं जो दे रही हैं। तो याद रखिएगा इनमें जो एक डिस्टिंग्विश फीचर होता है वो होता है इंटरडिपेंडेंस, यानी कि परस्पर निर्भरता। आप चाहे एयरटेल की बात कर लो, वोडाफोन की बात कर लो, जियो की बात कर लो, लगभग सभी के रिचार्ज एक प्राइस के अनुसार आते हैं। अगर इनमें से एक कम या ज्यादा कर ले तो दूसरा उठ जाएगा, दूसरा चलने लग जाएगा। ठीक है, जियो ने चेंजेस किए ना तो उसी चेंजेस के आधार पर सबको अपनी पॉलिसीज में बदलनी पड़ी, चेंजेस करने पड़े। ठीक है, तो वो बात याद रखिएगा, ये परस्पर निर्भर फर्में होती हैं ओलिगोपोली में। Who is the lender of the last resort in the banking structure of India? Bharat की बैंकिंग संरचना में अंतिम उपाय का ऋणदाता कौन है? लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, दोस्तों आरबीआई को लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जब कभी भी कॉमर्शियल बैंक को सबसे लास्ट में अगर कोई पैसा दे सकता है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। सेम एज गवर्नमेंट को भी अगर पैसा चाहिए तो सबसे आखिरी में अगर कोई पैसा दे सकता है उसको तो वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसलिए इसे लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट के नाम से जाना जाता है। अगला, subsidies are paid by the government to, सरकार द्वारा सब्सिडी का भुगतान किया जाता है। सरकार द्वारा सब्सिडी का भुगतान किसको किया जाता है? सरकार सब्सिडी का भुगतान किसको करती है दोस्तों? तो सब्सिडी का भुगतान सीधे प्रोड्यूसिंग यूनिट्स को करती है। जो उत्पादन इकाइयां हैं ना उनको ही इसका भुगतान किया जाता है। इसी के लिए जो कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंचता है उसका प्राइस कम कर दिया जाता है, क्योंकि प्राइस तो उसका ज्यादा है। मान लीजिए किसी वस्तु का उत्पादित मूल्य एक हजार रुपए है, उत्पादन मूल्य अगेन इतने पे ही बेचना था समझ लीजिए। अब फर्म को दो सौ रुपए पर यूनिट की क्या मिल गई? सब्सिडी मिल गई। तो बाजार में कितने रुपए की बेचेगा? आठ सौ रुपए की बेचेगा। तो हम और आप आठ सौ रुपए चुकाएंगे, लेकिन दो सौ रुपए सरकार ने पहले ही चुका दिया है, इस फर्म को एक हजार रुपए ही मिलेंगे। अगला दोस्तों, under developed countries are the slums of the world economy, this statement is by. Under developed economy यानी कि जो अल्प विकसित अर्थव्यवस्थाएं हैं वो स्लम है दोस्तों, मलिन बस्तियां हैं, स्लम्स कहा जाता है ना। जैसे मुंबई में धारावी, धारावी को स्लम एरिया कहा जाता है। स्लम एरिया मलिन बस्ती, हर शहरों में आप देखते हो स्लम होती है। तो ऐसे ही पूरे विश्व में जो अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी है, अल्प विकसित अर्थव्यवस्थाएं, तो उनको स्लम के रूप में किसने परिभाषित किया था? यह परिभाषित करने का काम था एन ए एन कैमक्रॉस का। ए एन कैमक्रॉस ने यह वाक्य कहा था, ए एन कैमक्रॉस ने। अगला दोस्तों, planning from below is known as. देखो दो तरीके से प्लानिंग होती है, एक होती है ठीक है ऊपर से नीचे टॉप टू बॉटम, और एक होती है बॉटम टू अप। जब टॉप टू बॉटम होती है तो वो सेंट्रलाइज प्लानिंग कहलाती है। क्या कहलाती है? सेंट्रलाइज प्लानिंग कहलाती है। और जो बॉटम से टॉप की ओर प्लानिंग आती है उसको डिसेंट्रलाइज प्लानिंग के नाम से जानते हैं। विकेंद्रीकृत योजना, केंद्रीकृत योजना क्या होगा? ऊपर से नीचे आएगी। जैसे केंद्र क्या है, केंद्र सभी के लिए योजनाएं बनाएगा तो बनाने के बाद लागू कर देगा, ठीक है, तो इसको केंद्रीय योजना कहेंगे। विकेंद्रीकृत यानी कि सब राज्य अपनी अलग-अलग योजनाएं बना रहे हैं, तो बॉटम टू अप की बात करें तो विकेंद्रीकृत योजना कहलाती है, ध्यान रखिएगा इसे। Which among the following are the factors that determine the national income of a country? निम्नलिखित में से कौन से कारक किसी देश की राष्ट्रीय आय का निर्धारण करते हैं? इनमें से कौन से कारक किसी देश की राष्ट्रीय आय का निर्धारण करते हैं? पहला क्या है? Quantity and quality of factors of production. Factors of production में क्या आता है? लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। भूमि, श्रम, पूंजी, उत्पादकता, कई बार आपको बता चुका हूं। तो अगेन इनकी क्वांटिटी और इनकी क्वालिटी, यस ये बिल-, बिल्कुल सही है। Then the state of technical knowledge, किसी भी देश में टेक्निकल नॉलेज क्या है, ठीक है, लोग प्रौद्योगिकी को कितना जानते हैं। तीसरा है economic and political stability. Political stability होना बहुत जरूरी है, अगर सरकार ही अस्थिर रहेगी तो निर्णय ही नहीं ले पाएगी। और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, आर्थिक स्टेबिलिटी भी चाहिए। तो ये तीनों ही बातें सही है, all of the above is the right option. ठीक है, अगला बताइएगा, by parallel economy is meant an economy. समानांतर अर्थव्यवस्था से तात्पर्य, समानांतर अर्थव्यवस्था के से क्या तात्पर्य है दोस्तों? पैरेलल इकोनॉमी का मतलब क्या है? ठीक है, पैरेलल इकोनॉमी वही एग्जिस्ट करेगी जहां पर जिस इकोनॉमी में ब्लैक मनी होगा। अगर ब्लैक मनी नहीं होगा तो पैरेलल इकोनॉमी कभी भी एस्टैब्लिश्ड नहीं हो सकती। तो जितना ज्यादा ब्लैक मनी होगा जिस भी अर्थव्यवस्था में, वहां पर उतनी ज्यादा वो क्या होगी, ठीक है, पैरेलल इकोनॉमी रन कर रही होगी। तो क्या है option? Which has plentiful of black money, यानी कि जिसके पास प्रचुर मात्रा में काला धन है, प्रचुर यानी कि बहुत काला धन है। अगला, which of the following is the characteristics of capital as a factors of production. निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन के कारक के रूप में पूंजी की विशेषता है? अभी उत्पादन के कारक बताया ना मैंने आपको, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। तो याद रखिएगा मेन जो कारक होता है वो होता है लेबर। लेबर के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। पूंजी, पूंजी बात की बात है, पहले क्या होना चाहिए, लेबर होना चाहिए। तो याद रखिएगा पूंजी को पैसिव फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहा गया है, यानी कि उत्पादन का एक निष्क्रिय कारक। ठीक है, जो active, active factor of production होता है वो लेबर होता है, ध्यान रखिएगा लेबर बहुत इंपॉर्टेंट है, श्रम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला, when national income is calculated concerning a base year it is called. जब बेस ईयर यानी कि आधार वर्ष के आधार पर राष्ट्रीय आय को निकाला जाता है तो आधार वर्ष, इस समय आधार वर्ष कौन सा है, 2011-12 है। और इसी को एक बात और याद रखिएगा, ठीक है, कांस्टेंट प्राइस यानी कि स्थिर मूल्यों पर गणना करना, इसको ही जानते हैं दोस्तों। तो याद रखिएगा इससे रियल नेशनल इनकम निकल करके आती है, वास्तविक राष्ट्रीय आय। और अगर वर्तमान मूल्यों को लेकर के करेंगे तो क्या निकल करके आएगी, नॉमिनल, नॉमिनल नेशनल इनकम निकल करके आएगी, नॉमिनल नेशनल इनकम।
अगला दोस्तों, Industrial Credit and Investment Corporation of India was established in, भारतीय औद्योगिक ऋण एवं निवेश निगम की स्थापना कब हुई थी? आईसीआईसी की स्थापना कब हुई थी? आईसीआईसीआई, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानबे में हुई थी, याद रखिएगा, आईसीआईसीआई बैंक की, ठीक है। और हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में है, याद रखिएगा, लिख देता हूं, परेशान मत हो जाइएगा। हेडक्वार्टर इसका कहां पर है? मुंबई में है वर्तमान में। The financial capital of India, Bharat की वित्तीय राजधानी। अगला दोस्तों, the horizontal demand curve parallel to X axis implies that the elasticity of demand is, X अक्ष के समानांतर क्षैतिज मांग वक्र का तात्पर्य है कि मांग की लोच है। क्षैतिज यानी कि इस तरीके से, इस तरीके से। तो ये क्या दर्शा रहा है? ये इनफाइनाइट को दर्शा रहा है। किसको? अनंत को दर्शा रहा है। यहां पर देख लीजिएगा, अनंत को दर्शाने का कार्य कर रहा है, ठीक है। यानी कि, यानी कि अगेन इस तरफ है प्राइस, प्राइस में हल्का सा चेंज करेंगे तो क्वांटिटी डिमांडेड बिल्कुल इनफाइनाइट चेंज चला जाएगा। ये इनफाइनाइट है, यानी कि हम कंट्रोल नहीं, हम देख नहीं पा रहे हैं इसको, इनफाइनाइट है। अगला दोस्तों, कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन के बारे में बात हो रही है। Cost push inflation occurs because of लागत प्रेरित मुद्रास्फीति, ये कॉस्ट के बढ़ने से आती है। और कॉस्ट का बढ़ने का मतलब है रॉ मटेरियल का प्राइस बढ़ गया, वेज का प्राइस बढ़ गया, तो क्या होगा? Wage push, profit push, A and B. तो ये क्या हुआ? वेज पुश, ठीक है, ये वेज और प्रॉफिट दोनों पुश हो गया, बोथ ए एंड बी। यानी कि किसी भी संस्था को ज्यादा लाभ कमाना हो तो प्रॉफिट बढ़ाएगी तो भी कॉस्ट बढ़ जाएगी, ठीक है, प्रॉफिट के बढ़ाने से कॉस्ट बढ़ जाएगी। और वेजेस, जितने भी लेबरर्स काम कर रहे हैं वो अपना अगर वेजेस बढ़ाने की बात करेंगे तो भी कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो ये दोनों ही कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन इनसे ऑकर्स होते हैं। अगला, the supply of labour in the economy depends on, अर्थव्यवस्था में श्रम की आपूर्ति निर्भर करती है। अर्थव्यवस्था में श्रम की आपूर्ति किस पर निर्भर करती है? श्रम की आपूर्ति किस पर निर्भर करती है? तो श्रम की आपूर्ति निर्भर करती है दोस्तों पॉपुलेशन पर। किस पर भाई? श्रम कहां से आएगा? जब काम करने वाले लोग होंगे तभी तो होगा। जैसे अरब देशों में काम करने वाले लोग हैं ही नहीं, तो कहां से जाते हैं? भारत से लेबर वहां पर भेजे जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है पॉपुलेशन पर, ध्यान रखिएगा आबादी पर। To control credit Reserve Bank of India, साख को नियंत्रित करने के लिए या बाजार में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करेगा? तो Reserve Bank of India increase करता है। पहले तो ये सुन लो, याद रखिएगा ये, ये इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो कंट्रोल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? मुद्रा की आपूर्ति को कम करना पड़ेगा, तो इसको बढ़ाना पड़ेगा। टूल्स जो बहुत सारी ब्याज दरें हैं ना, उनको बढ़ाना पड़ेगा। तो इंक्रीज सही होगा, लेकिन इंक्रीज सीआरआर ये है डिक्रीज, तो ये नहीं, increase CRR increase bank rate, ये दोनों ही इंक्रीज, ठीक है, दोनों ही इंक्रीज करेगा, ध्यान रखिएगा।
Then the concept of economic planning in India is derived from. Bharat में आर्थिक नियोजन की अवधारणा किस देश से ली गई है? आर्थिक नियोजन की अवधारणा जो फाइव ईयर प्लानिंग वगैरह बनाई गई थी वो कहां से ली गई थी, अवधारणा किस देश से ली गई थी? ये यूएसएसआर एट that time था, रशिया से ली गई थी, ध्यान रखिएगा। कहां से ली गई थी? रशिया से ली गई थी। चलिए देखते हैं जल्दी से अगला प्रश्न क्या कहता है दोस्तों। अगला प्रश्न कहता है which among the following publishes world investment report, यानी कि निम्नलिखित में से कौन विश्व निवेश रिपोर्ट प्रकाशित करता है? इनमें से कौन सी वो संस्था है जो विश्व निवेश रिपोर्ट को प्रकाशित करती है? दोस्तों इसको प्रकाशित करने का काम किसका है दोस्तों? United Nations Conference on Trade and Development, जिसे हम शॉर्ट में अंकटाड के नाम से जानते हैं। और ये यूनाइटेड नेशंस की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है दोस्तों? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये व्यापार को प्रमोट करने का यानी कि प्रोत्साहित करने का कार्य ये संस्था करती है। अगला दोस्तों देखते हैं, in which year Reserve Bank of India introduced special fund facility for security settlement SFFSS। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस वर्ष सुरक्षा निपटान एसएफएफएसएस के लिए विशेष निधि सुविधा शुरू करी? दोस्तों विशेष निधि सुविधा, अब समझिएगा इसका मतलब क्या है प्रश्न का। बेसिकली सिक्योरिटी सेटलमेंट, सिक्योरिटीज का मतलब क्या होता है? प्रतिभूतियां कहते हैं। चाहे आप शेयर्स में डील करें, डिबेंचर में डील करें, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डील करें, तो क्या होता है सेटलमेंट का मतलब जो भी आपने, ठीक है, जो भी आपका पैसा जितना पेमेंट करना था उसके लिए फंडिंग्स वगैरह ले सकते हो, ये होता है सिक्योरिटी सेटलमेंट स्कीम। तो इस स्कीम को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कब स्टैब्लिश किया गया था, कब शुरू किया गया था? सन 2000 में स्टैब्लिश किया था। ये 2000 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। ये सिक्योरिटी सेटलमेंट के लिए Reserve Bank of India fundings देने का काम करता है। अगला दोस्तों, at which of the following places first land development bank was established in India? Bharat में प्रथम भूमि विकास बैंक निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित किया गया था? पहला भूमि विकास बैंक यानी कि लैंड डेवलपमेंट बैंक। दोस्तों पहला लैंड डेवलपमेंट बैंक स्टैब्लिश किया गया था पंजाब में। कहां पर स्टैब्लिश किया गया था? पंजाब में स्टैब्लिश किया गया था। बेसिकली एग्रीकल्चर को प्रमोट करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता था, ठीक है, और अभी भी यही मेन ऑब्जेक्टिव है। किसान क्रेडिट कार्ड्स के लिए एनओसी वगैरह यही बैंक इशू करता है, ठीक है। तो लैंड डेवलपमेंट नाम ही है भूमि विकास, भूमि का विकास करना, एक्सपेंशन करना, वही इसका एक मेन काम है। अगला, in which year UTI was split into UTI one and UTI two? किस वर्ष यूटीआई का फुल फॉर्म होता है दोस्तों? Unit Trust of India. Unit Trust of India, Unit Trust of India ही वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्टैब्लिश हुई थी 1964 में, और 1964 में इसने क्या किया था, आगे चल करके इसने पहला देश का म्यूचुअल फंड स्टैब्लिश किया था। भारत में म्यूचुअल फंड की शुरुआत करने वाली संस्था अगर कोई है तो वो कौन सी है? यूटीआई है। तो यूटीआई दो भागों में, यूटीआई वन और यूटीआई टू में कब डिवाइड हुआ था? ये डिवाइड हुआ था दोस्तों 2003 में, ध्यान रखिएगा 2003 में डिवाइड हो गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा।
देन आगे, The Nidhis are a type of non-banking finance companies, NBFCs, where a borrower would have to become a member first. In which state Nidhis are peculiar in India? यानी कि किस राज्य में विशिष्ट हैं। बेसिकली क्या होता है, निधि कंपनीज बोला जाता है इनको। निधि कंपनियां वो कंपनियां होती हैं जो सिर्फ अपने मेंबर्स को ही उधार देने का कार्य करती हैं। तो अगर इन कंपनियों में आपको कोई भी फंडिंग इनसे चाहिए, बेसिकली ये एनबीएफसीज होती हैं, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां होती हैं, इनसे कोई भी फंड्स अगर आपको चाहिए तो इनके सदस्य बनना अनिवार्य होता है। जब आप सदस्य बनते हैं, क्योंकि ये अपने सदस्यों को ही ऋण उधार देती हैं, तो पहले सदस्य बनिए उसके बाद ऋण लीजिए। ये सबसे ज्यादा कहां पर फेमस है दोस्तों? तो निधि कंपनी सबसे ज्यादा कहां पर फेमस है? भारत के राज्य तमिलनाडु में, ध्यान रखिएगा, भारत के राज्य तमिलनाडु में, तो D is the right option. अगला, for how many years the banks are required to keep the records of suspicious accounts. बैंकों को कितने वर्षों तक संदिग्ध खातों का रिकॉर्ड रखना आवश्यक है? जितने भी बैंक्स हैं वो अपने पास संदिग्ध खातों का रिकॉर्ड कितने समय तक रखेंगे ये जरूरी है। कुछ भी सस्पिशियस एक्टिविटी दिखाई देती है तो उनका रिकॉर्ड कितने वर्षों तक रखा जाता है, याद रखिएगा 10 वर्षों तक रखा जाता है। और एक बात याद रखिएगा, बैंकों में जो भी पैसा जमा है, जब उसको जमा पैसा निकालने कोई नहीं आता है तो वो पैसे भी उनको 10 वर्ष तक अपने पास रखने पड़ते हैं, जिनको अनक्लेम्ड डिपॉजिट कहा जाता है। तो अनक्लेम्ड डिपॉजिट कब घोषित करी जाती है? जब 10 वर्ष का पैसा हो जाता है। यानी कि आपकी जो भी मैच्योरिटी डेट थी, आप अपना पैसा बैंक में लेने नहीं गए, तो आफ्टर 10 इयर्स उस डिपॉजिट को अनक्लेम्ड डिपॉजिट घोषित कर दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। During which 5-year plan the Khadi and Village Industries Commission was established? Bharat में खादी और ग्राम, ग्रामोद्योग को बढ़ावा देने के लिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग की स्थापना करी गई थी। पूछा जा रहा है किस पंचवर्षीय योजना में इसकी शुरुआत करी गई थी। तो बेसिकली आपको अगर यह पता हो कि Khadi and village industries commission कब एस्टेब्लिश हुआ था तो आप पता लगा सकते हैं। यह एस्टेब्लिश हुआ था 1956 में, सेकेंड 5 ईयर प्लान में। हालांकि 56 में ही पहली पंचवर्षीय योजना का समापन हुआ था और 56 में ही दूसरी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई थी, क्योंकि पंचवर्षीय योजनाओं का कार्यकाल 1 अप्रैल से शुरू होता था और 31 मार्च को खत्म होता था। ठीक है, तो 1 अप्रैल 1951 को पहली पंचवर्षीय योजना शुरू हुई थी जो कि 31 मार्च 1956 को खत्म हुई थी, और 1 अप्रैल 1956 से इकतीस मार्च, 31 मार्च 1961 तक यह दूसरी पंचवर्षीय योजना चली थी। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल में इसको स्थापित किया गया था, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। Consider the following taxes. In taxes को देखिए, एक है सेवा कर, टैक्स सर्विस टैक्स, देन है सीए के पैसे पर, ठीक है, tax on profession of CA यानी कि चार्टर्ड अकाउंटेंट, देन है निवेश पर अर्जित ब्याज पर tax, tax on interest earned on investment. पूछा जा रहा है which among the above is are indirect tax. ये तीनों ऑप्शंस में आपको यह बताना है इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है।
दोस्तों अप्रत्यक्ष कर इसमें सिर्फ पहला वाला है जो कि है सर्विस टैक्स, जो कि अब जीएसटी के साथ में सबस्यूम्ड हो गया है। देखो taxes on profession of CA की बात करें तो ये दोस्तों इनकम टैक्स के अंतर्गत आ जाता है और ये डायरेक्ट टैक्स है। और taxes on interest earned investment ये भी इनकम टैक्स के अंतर्गत आता है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। और टैक्स ऑन प्रोफेशन आता है income from business and profession. तो याद रखिएगा ये दोनों इनकम टैक्स का हिस्सा हैं और इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स है, जबकि सर्विस टैक्स क्या है दोस्तों, इनडायरेक्ट टैक्स है। और अभी बताया कि भारत में सबसे बाद में जो कर लगाया गया, ठीक है, nineteen four, nineteen ninety four, nineteen ninety five में, वो सर्विस टैक्स ही था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। In India the primary objective of take out finances, Bharat में टेक आउट वित्त का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? टेक आउट फाइनेंस किस लिए होता है? बहुत ही लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होता है, जहां पर क्या होता है टेक आउट फाइनेंस प्रोजेक्ट जैसे जैसे कंप्लीट होता है वैसे वैसे फंडिंग्स आप ले सकते हो, ठीक है, फंडिंग्स आप, ठीक है, प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग यहां पर फंडिंग्स डिवाइडेड होती है। तो बेसिकली ये लॉन्ग टर्म पे फोकस करता है ड्यूरेशन पर। तो इसका सही ऑप्शन है providing funds for longer duration project. जो लॉन्गर ड्यूरेशन के प्रोजेक्ट्स होते हैं तो प्रोजेक्ट्स में कंप्लीशन का सिस्टम होता है, इतना कंप्लीट करोगे तो इतना पैसा मिलेगा, इतना कंप्लीट करोगे तो इतना पैसा मिलेगा, ये सिस्टम होता है। तो इसे ही टेक आउट फाइनेंस के नाम से जानते हैं और ये लॉन्गर ड्यूरेशन के प्रोजेक्ट के लिए दिया जाता है। SIDO is associated with which of the following industries? SIDO निम्नलिखित में से किस उद्योग से संबंधित है? तो सीडो का अगर फुल फॉर्म आपको पता होगा तो आप बता दोगे। सीडो का फुल फॉर्म होता है स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, और ये स्मॉल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने के लिए कार्य करती है संस्था। तो ये किससे संबंधित है? स्मॉल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने से संबंधित है। और स्मॉल इंडस्ट्रीज का रेगुलेटर इंडिया में कौन है वो भी याद रखिएगा, वो है दोस्तों SIDBI, small industries and development bank of India, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है दोस्तों? लखनऊ में स्थित है। मुख्यालय कहां पर है? लखनऊ में है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। The Child and Adolescent Labour Prohibition and Regulation Act was enacted in which year? बाल एवं किशोर श्रम निषेध एवं विनियमन अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? दोस्तों भारत में आपको पता है 14 वर्ष से कम, इवन कॉन्स्टिट्यूशनलाइज कर दिया गया है कि अगेन 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष तक के जो भी बच्चे हैं, तो 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी भी हैजार्डस वर्क में कोई नौकरी नहीं दे सकता। इसलिए आप देखते हो हर एक फैक्ट्री के बाहर लिखा होता है यहां पर 18 वर्ष से कम बच्चे कार्य नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको कार्य आप नहीं करवा सकते उनसे कार्य, और ये उनके शोषण के अंतर्गत आता है, ध्यान रखिएगा। तो यहां पर यह अधिनियम कब लागू किया गया था? 1986 में। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी 1986 में लॉन्च किया गया था, मैंने आपको बताया, लेकिन अमेंड कर दिया गया था 2019 में। तो 86 को याद रखिएगा, ये भी कब आया है? 86 में ही आया है। अगला, real national income increases in which of the following circumstances. Real यानी कि वास्तविक राष्ट्रीय आय कब बढ़ती है? वास्तविक राष्ट्रीय आय का मतलब क्या होता है जो बेस ईयर पर निकाली जाती है, बेस ईयर के मूल्यों पर निकाली जाती है, यानी कि जो स्थिर मूल्यों पर, कांस्टेंट प्राइसेस पर निकाली जाती है, तो वो कब बढ़ेगी? वो वाकई में तब बढ़ेगी जब क्या होगा, production of goods and services increase होगा, यानी कि वस्तु और सेवाओं के उत्पादन में जब वृद्धि होगी तो वास्तविक राष्ट्रीय आय में भी वृद्धि होगी। ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला, In which year did Paul A. Samuelson was awarded the Nobel Memorial Prize in Economic Sciences? अर्थशास्त्र, ठीक है, अर्थशास्त्र में नोबेल का पुरस्कार पॉल ए सैमुअल्सन को कब प्रदान किया गया था, यह आपसे पूछा जा रहा है। यह प्रदान किया गया था 1970 में, 1970 में इनको प्रदान किया गया था। भारत में भी अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज किसको मिला हुआ है? अमर्त्य सेन को मिला हुआ है। किसको मिला है? अमर्त्य सेन को मिला है। और ये आप बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, कि अगेन अमर्त्य सेन को यह पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? अमर्त्य सेन को यह पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? अगला, who is the founder of Madras School of Economics? Madras School of Economics जो कि इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में हायर एजुकेशन से संबंधित एक स्कूल है, इसको किसके द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था? दोस्तों इसके जो फाउंडर थे वो थे डॉक्टर राजा चेलैया। कौन थे? डॉक्टर राजा चेलैया थे। अब आप बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में, लास्ट के क्वेश्चंस में कुछ चीजें आपको दे रहा हूं जो कमेंट सेक्शन में आप आंसर करिएगा, मैं देखूंगा, रिप्लाई भी करूंगा। चेलैया समिति किससे संबंधित है ये आप मुझे बताइए। राजा चेलैया पर एक समिति भी बनी थी, वो समिति किससे संबंधित है आप बताइए। अगला है last, when did the first stock market scam happen in India? Bharat में पहला शेयर बाजार घोटाला कब हुआ था? भारत में पहला शेयर बाजार घोटाला कब हुआ था? यह प्रश्न का आंसर मैं नहीं दे रहा हूं, एक बस वेब सीरीज की बात कर रहा हूं आपसे, अगर आपने देखा हो तो हर्षद मेहता स्कैम, आगे नहीं बताऊंगा, ये आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो दोस्तों आज के सेशन में इतना ही है। 100 क्वेश्चंस इकोनॉमिक्स के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो मैंने अपने इस सेशन में कंप्लीट कर दिए। दोस्तों सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का हमें रहेगा इंतजार, ठीक है। आपसे मिल, फिर मिलेंगे ऐसे ही और सेशन के साथ। और दोस्तों अधिक जानकारी के लिए सुबह मेरी 8 बजे क्लास होती है current affairs की, तो सभी लोग 8 बजे की क्लास current affairs में जरूर जुड़ जाया करें। आपसे मुलाकात होगी फिर ऐसे ही धमाकेदार सेशन को लेकर के, तब तक के लिए इजाजत दीजिए मुझे। Thank you.